नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Doubtnut के इस लाइव क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फटाफट से आ जाइए और फटाफट से आके जो है इस क्लास को जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आज हम एक चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं। इतिहास का ही चैप्टर है और इस चैप्टर का नाम क्या है? तो इस चैप्टर का नाम है बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएँ, है ना। बहुत ही प्यारा चैप्टर है ये और इस चैप्टर को हम करेंगे पार्ट वन है, आज इंट्रोडक्टरी पार्ट है, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे इसका, क्या बोलना चाहता है ये चैप्टर, उसके बारे में थोड़ी सी हम चर्चा कर लेंगे। और ठीक है ना, चलिए तो फटाफट से आ जाइए और इस क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। हेलो बेटा, hello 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 hello, good evening good evening good evening everyone. चलिए ठीक है, तो इस चैप्टर को हम शुरू करते हैं। देखो चैप्टर के नाम पे जाओ हमेशा, है ना, जब भी मैं बोलता हूँ कुछ भी कुछ भी मैं जब बोलता हूँ तो हम्म, चलिए, है ना, तो भाई जब भी मैं कभी कोई चैप्टर को शुरू करवाता हूँ तो उसके नाम पे हमेशा जाता हूँ कि भाई इसका चैप्टर का जो नाम है वो क्या कहना चाह रहा है नाम चैप्टर का। तो इस चैप्टर का नाम क्या है भाई? तो चैप्टर का नाम है बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएँ। अब यहाँ पे आ, किसकी बात हो रही है? एक शब्द का इस्तेमाल हुआ है संस्कृति। अब संस्कृति क्या होता है? जैसे हम इंग्लिश में बोलते हैं कल्चरल जो चेंजेस आते हैं, कल्चरल जो चेंजेस आते हैं। तो देखो अगर कल्चर की हम बात करें तो हर चीज़ जो है, हर किसी का कोई ना कोई कल्चर होता है, संस्कृति होती है। जैसे हम बात करें आपका जो खाना पीना है, आपका जो पहनने का तरीका है, आप जो तीज त्यौहार मनाते हो, आपकी भाषा जो है, ये सब किस चीज़ का पार्ट है? ये सिर्फ ये ये जो है ये बेसिकली आपके कल्चर का ही पार्ट है, आपकी संस्कृति का ही पार्ट है। जब बहुत सारे लोग जो है एक ही जगह रहते हैं, है ना, एक साझा जो संस्कृति होती है, जो एक संस्कृति को साझा करते हैं, तो वो जो चीज़ होती है वहाँ की पहचान बन जाती है बेसिकली। और एक जो संस्कृति होती है वो कैसे समय के अनुसार जो है बदलती है, वो इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। अगर हम पिछले चैप्टर्स की हम बात करें तो अब तक हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी। हमने देखा भाई किस तरीके से इंसान जो थे पहले बंदर थे और हम जो इंसान थे होमोसेपियंस थे बेसिकली, उसकी तो हम आज की हम बात करें तो उसी के हम डिसेंडेंट्स हैं, है ना, वो हमारे पूर्वज थे। उसके बाद हम होमोसेपियंस से हम इंसान बन गए। उसके बाद मैंने आपको बताया मेसोपोटामिया की सभ्यता के बारे में भाई, है ना, बहुत अलग अलग सभ्यताएं थी। इंडस वैली सिविलाइजेशन की हम बात करें, सिंधु घाटी सभ्यता की हम बात करें, है ना, हम हड़प्पा सिविलाइजेशन की बात करें, हम मिस्र की सभ्यता की बात करें, फिर अलग अलग सभ्यताएं हुई। फिर इन सभ्यताओं का भी धीरे धीरे पतन हुआ और उसके बाद आप देखोगे रोमन साम्राज्य आता है। रोमन साम्राज्य की हमने बात की, तीन महाद्वीपों में फैला साम्राज्य, है ना, उसकी हमने जब बात की थी तो उसमें हमें बताया था कि रोमन साम्राज्य जो होता है वो किस तरीके से फला फूला। और उसमें हमने एक शहर की बात की थी, अगर आपको याद हो, इटली नाम का जो शहर था, इटली जो था बेसिकली रोमन साम्राज्य का एक सेंटर हुआ करता था। बेसिकली रोमन जो एम्पायर था इसका जो जन्म हुआ था वो इटली में ही हुआ था और पूरे यूरोप का एक केंद्र था। और हम बात करें तो उस टाइम पर यह व्यापार के रूप में फला फूला भी।
फिर हमने बात की इस्लाम के बारे में, है ना, और फिर हमने उससे पहले भी हमने ये बात की थी किसके बारे में, जब हमने सामंत वर्ग के बारे में बात की कि कैसे जब रोमन साम्राज्य टूटने लगता है, टूट के बिखरने लगता है, तो यहाँ पर अलग अलग जो जनजाति के लोग होते हैं ये अलग अलग राज्यों की स्थापना कर लेते हैं और यहाँ पर एक सामंती व्यवस्था जो है ये उभरते हुए दिखाई देती है, है ना। उसका आगे चल के भी हमने चैप्टर में पढ़ा है बेसिकली फ्रांसीसी क्रांति में कि किस तरीके से जो पूरे यूरोप का जो साम्राज्य थे, जितने भी यूरोप में साम्राज्य थे वो तीन भागों में बटे हुए थे भाई, पादरी वर्ग, सामंती वर्ग और कृषक वर्ग। तो इसकी शुरुआत कैसे हुई वो हमने जाना। फिर हमने बीच में चैप्टर पढ़ा इस्लाम का उदय, कि लगभग जो है सात सौ ईस्वी की हम बात करें तो यहाँ पर आज से लगभग 1400 वर्ष पूर्व की हम बात करें तो यहाँ पर इस्लाम का जन्म हो जाता है भाई। हजरत मोहम्मद साहब जो होते हैं वो फाउंडर होते हैं इस्लाम के, और ये एक नए धर्म की जो है यहाँ पर एक घोषणा करते हैं, आप बोल सकते हो एक नए धर्म के प्रचारक होते हैं, जिसे इस्लाम बाद में इनके जो फॉलो करने वाले लोगों को हमने मुस्लिम बोला। फिर हमने देखा बाद में कि किस तरीके से ईसाइयों में और इस्लाम में लड़ाई देखने को मिलती है, है ना। आपने देखा होगा इस्लाम और जो <clears throat> बेसिकली ईसाई जो होते हैं उन दोनों के बीच में धर्म को लेकर युद्ध होता है, जिसको हमने क्रूसेड नाम दिया था, क्रूसेड। और लगभग आप बोल सकते हो ये जो युद्ध कब तक चला, तो लगभग 200 सालों तक, 1000 ईस्वी से लेकर 1200 लगभग बता रहा हूं मैं, मोटा मोटा एग्जैक्ट डेट तो नहीं पता मेरे को, एग्जैक्ट ईयर तो नहीं पता, लेकिन 200 सालों तक जो है ये धर्म के पीछे युद्ध चलता है। इसमें लाखों लोगों की जान जाती है। और यहाँ पर सबसे बड़ा बदलाव क्या आता है भाई, यहाँ पर जो एक जो बदलाव देखने को मिलता है वो बदलाव ये देखने को मिलता है कि देखो जो बेसिकली इस्लाम जो होता है, जो मुस्लिम होते हैं वो जेरूसलम पे जो है कब्जा कर लेते हैं, है ना। इसका अंत क्या निकलता है, इसकी जो इसका रिजल्ट जो होता है, ये जो युद्ध हो रहे थे, क्रूसेड जो हुए, इसका रिजल्ट निकला क्या, तो इस्लाम जो होते हैं, मुस्लिम जो होते हैं, वो जेरूसलम नाम की जो जगह होती है इसके पीछे लड़ाई हो रही थी। क्योंकि अगर मैं जेरूसलम जगह की बात करूं, ये मुसलमानों का भी एक पवित्र स्थान माना जाता है, ये यहूदियों का भी पवित्र स्थान माना जाता है। जैसा अभी हम बात करेंगे यहूदियों की, इसराइल जो है तो उनकी कैपिटल है वो, है ना। आज के टाइम की हम बात करें, प्रेजेंट डे की हम बात करें, तो उस जगह पर किसका अधिकार है, यहूदियों का अधिकार है, है ना। तो तीनों ही धर्म की हम बात करें, चाहे वो यहूदी हो, चाहे वो क्रिश्चियंस हो, चाहे वो मुसलमान हो, उन तीनों की हम बात करें, इन तीनों की एक बहुत ही धार्मिक जगह मानी जाती है। जैसे हमारे भारत की हम बात करें, हिंदुओं की हम बात करें, वैष्णो देवी आप जाते हो, केदारनाथ जाते हो, तो ये हमारी सेक्रेड प्लेस, अमरनाथ जाते हैं हम लोग, है ना। तो ये क्या है, हमारी हमारी धार्मिक जगहें, तो इनकी भी धार्मिक जगहें हैं। और इसी के पीछे जो युद्ध हुआ था 200 सालों तक, और इसके एंड में कौन विजयी रहा, तो ऐसा बोला जाता है जो मुस्लिम्स थे ये कामयाब हो जाते हैं उस जगह पर कब्जा करने के लिए। उसके बाद हमने देखा कि बहुत सारे बदलाव आते हैं। बेसिकली बदलाव किस प्रकार के आते हैं, तो आप देखोगे कि जो अरब के जो लोग होते हैं, जो इस्लाम बेसिकली जो इस्लामिक लोग होते हैं, अरब की हम बात करें, इसका पूरा का पूरा कंट्रोल हो जाता है। पहले जो ट्रेड हुआ करता था वो जो लाल समुद्र है, रेड सी और मेडिटेरियन सी जो था, है ना, फारस की जो खाड़ियां उधर से होते हुए जाता था ये ट्रेड। उसके बाद धीरे धीरे शिफ्ट हुआ और फिर उसके बाद आप देखोगे चौदहवीं शताब्दी के बाद यहां पर बहुत सारे सुधार होने लगते हैं, बहुत सारे चेंजेस आने लगते हैं।
ठीक है, चेंजेस किस प्रकार के आते हैं भाई? तो यहाँ पर धर्म से संबंधित चेंजेस आने लगते हैं। धर्म से संबंधित जो भी कुरीतियाँ होती हैं ईसाइयों में, जो होता है ना कि आप बिल्कुल ही पीछे जा रहे होते हो, उस टाइम पर एक बोला जाता है कि अंधकार का समय चल रहा था, ईसाइयों की हम बात करें, है ना, क्योंकि इनके खुद के धर्म में जो है बहुत सारी कुरीतियाँ थी। जो चर्च के जो पादरी वगैरह थे, ये धर्म के नाम पर बहुत सारी कुरीतियाँ फैला रखी थी। जैसा हम हिंदू धर्म की हम बात करें, जाति पाति के नाम पर होता था, तो इनके यहाँ पे भी होता था बेसिकली। तो यहाँ पे देखने को मिलता है कि बहुत सारे चेंजेस आते हैं। और यहाँ पर ये क्या बोला जाता है, चौदहवीं शताब्दी के बाद जो भी बदलाव देखने को मिलते हैं, चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के बीच में जो भी बदलाव आते हैं, तो इसके जितने भी बड़े बड़े इतिहासकार हैं, इसको क्या बोलते हैं बेसिकली, रेनेसेंस का पीरियड बोलते हैं। रेनेसेंस का पीरियड मतलब यहाँ पे एक स्वर्ण पीरियड बोला जाता है। यहाँ पर जो है बहुत सारे बदलाव जो है यहाँ पर यूरोप में आए, उसी के बारे में बहुत ही बहुत ज्यादा किसकी किन बदलाव की हम बात कर रहा हूं, हम हम बात कर रहे हैं सांस्कृतिक परंपराओं की बात कर रहे हैं। इन परंपराओं में जो है बहुत सारे बदलाव देखने को मिलते हैं, इसी के बारे में जो है हम बात करने वाले हैं इस चैप्टर में। तो आई होप आपको चैप्टर की जो आउटलाइन है वो क्लियर हो गई होगी। बेटा एक हजार पचानवे ईस्वी से शायद बारह सौ इक्यानवे तक चला था ये, ऐसी कुछ इसकी डेट है जो हम बात करें धर्म युद्ध की बात करें हम, तो यही इसी तक चला था बेसिकली, ठीक है ना। चले तो इसकी हम बात कर लेते हैं आगे, तो थोड़ा परिचय देख लेते हैं हम, यही बोलेगा इस पूरे चैप्टर में। देखो चौदहवीं शताब्दी से सत्रहवीं शताब्दी तक जो है यूरोप के अनेक देशों में नगरों की संख्या में वृद्धि होने के साथ साथ एक विशेष प्रकार की जो है नगरीय संस्कृति का जो है विकास हुआ। अच्छा, नगरीय संस्कृति का मतलब क्या है? नगरीय संस्कृति का मतलब क्या है यहाँ पर? तो नगरीय संस्कृति का मतलब यह है कि जो लोग थे, नगर के जो लोग थे, देखो गाँव और नगरों में अंतर होता है, गाँव और शहरों में अंतर होता है। तो यहाँ पर नगरीय संस्कृति का मतलब क्या है कि भाई नगर के जो लोग थे अपने आप को बहुत ज्यादा सभ्य मानने लगे, सिविलाइज्ड मानने लगे। आज के टाइम पर भी तो ऐसा होता है ना कि जैसे गाँव के जो लोग होते हैं उन्हें हल्के में ले लेते हो कि भाई ये तो गाँव के हैं, देहाती लोग हैं। शहर के जो लोग होते हैं अपने आप को ज्यादा सिविलाइज्ड दिखाते हैं। अगर हम आज की भी बात करें तो यहाँ पर यही देखने को मिलता है। यूरोप की बेसिकली हम बात कर रहे हैं कि यूरोप में चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के बीच में बहुत सारे बदलाव आए, और इसमें से एक बदलाव क्या था कि बहुत सारे नगर जो होते हैं वो बनने लगते हैं, बसने लगते हैं। और यहाँ पे सबसे बड़ा बदलाव क्या आता है कि नगरीय संस्कृति जो होती है, नए नए नगर बसते हैं, जब लोग शहरों में बसना शुरू करते हैं तो यहाँ पर एक नगरीय संस्कृति का जो है विकास होना शुरू होता है। ठीक है, इटली के <clears throat> फ्लरिश, वेनिस और रोम, यहाँ पर किसकी बात हो रही है? फ्लरिश, वेनिस, ये जगह के नाम है, कंफ्यूज मत होना, ये जगह के नाम है वेनिस, रोम आदि नगर जो है कला और विद्या के केंद्र बन गए। अब यहाँ पर हम बात करें इटली की, तो इटली उस टाइम पर चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी में इटली जो है बहुत फला फूला। हम अगर व्यापार की हम बात करें, हर एक चीज की हम बात करें, हाँ व्यापार की अगर हम बात कर लें, हम कला की बात कर लें, हम विद्या की बात कर लें, एक केंद्र बन गया इटली की हम बात करें तो, है ना। नगरों को जो है राजाओं एवं चर्च से थोड़ी बहुत जो है स्वायत्तता मिल गई थी। पहले क्या था भाई, पहले जो नगर होते थे वहां पर राजाओं का कंट्रोल हुआ करता था, और राजा नहीं होगा तो भैया चर्च का कंट्रोल होगा, है ना। लेकिन अब क्या हुआ भाई, धीरे धीरे जो यहाँ पर आंदोलन जो हो रहे थे, है ना, जो भी कुरीतियां उसके खिलाफ जो आंदोलन हो रहे थे, तो यहाँ पर थोड़ी बहुत स्वायत्तता इन्हें मिल गई। स्वायत्तता मतलब अपने हिसाब से चलने की जो आजादी जो होती है इन्हें मिल गई थी। चौदहवीं सदी से जो है यूरोपीय इतिहास की जानकारी के लिए जो है पर्याप्त सामग्री, दस्तावेज, मुद्रित पुस्तकों, चित्रों, मूर्तियों, भवनों और वस्त्रों आदि से प्राप्त होती हैं, जो यूरोप और अमेरिका के अभिलेख अभिलेख का चित्र कला चित्रशालाओं तथा संग्रहालयों में सुरक्षित रखी जाती हैं। अच्छा, अब देखो जो बीत गया सो बीत गया। अब यहाँ पर ऐसा क्यों बोला जाता है कि भाई चौदह चौदहवीं से सत्रहवीं शताब्दी का जो पीरियड होता है यूरोप का, ये रेनेसेंस का पीरियड बोला जाता है। रेनेसेंस का पीरियड बोला जाता है, इसका मतलब यहाँ पे बहुत सारे सुधार हो रहे हैं, है ना। ऐसा क्यों बोला जाता है? क्योंकि अगर हम पूरी History पढ़ें, है ना, ये चौदह से सत्रहवीं शताब्दी की अगर हम पूरी History पढ़ते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे बदलाव आ रहे हैं। और ये बदलाव हमें मिलते कैसे हैं, इसकी जानकारी कैसे मिलती है, तो देखो बहुत सारे दस्तावेज हैं, है ना, बहुत सारी मुद्रित पुस्तक, मुद्रित पुस्तक मतलब जो छपी हुई पुस्तकें जो मिलती हैं हमें, चित्र मिलते हैं, मूर्तियां मिलती हैं, भवन मिलते हैं, उन सबसे जो हमने पता लगाया है कि किस किस प्रकार के जो बदलाव यहाँ पर आ रहे थे, बदलाव यहाँ पर आ रहे थे। ठीक है, क्लियर हुआ? चलिए बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। अब क्या हुआ देखो, उन्नीसवीं शताब्दी के इतिहासकारों ने रेनेसा, है ना, आगे ना देखो, है ना, उन्नीसवीं शताब्दी के जो इतिहासकार थे उन्होंने इतिहास लिखा, तो उन्होंने इसको किसका नाम दिया, रेनेसा, रेनेसांस का पीरियड, है ना। इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, इसको हम हिंदी में बोलते हैं पुनर्जागरण, है ना। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर यहाँ पर पुनर् जो है पुनर्विकास हो रहा था यूरोप का, जो बहुत पिछड़ गया था उसका पुनर्विकास जो है हो रहा था, है ना। शब्द का प्रयोग उस काल की जो है सांस्कृतिक परिवर्तनों के लिए किया गया। अब ये शब्द का प्रयोग क्यों किया गया, तो उस टाइम पर जो भी परिवर्तन हो रहे थे, लोग जो है पहले कंजर्वेटिव थे भाई, है ना, पहले बहुत ज्यादा उदार, आप बोल सकते हो रूढ़वादी थे, और इनके जो इनकी जो संस्कृति में परिवर्तन जो आ रहे थे, जो भी इनका जीवन जीने का तौर तरीका जो है उसमें परिवर्तन आ रहा था, और उसको पूरा पूरा जो है नगर फॉलो कर रहे थे, वही चीज बाद में संस्कृत बन जाती है। तो उसमें जो भी बदलाव आ रहे थे उसको हमने क्या नाम दे दिया, सांस्कृतिक परिवर्तन बोल दिया उसको हमने। ठीक है, चलिए रेंसी पर जो है स्विट्जरलैंड के ब्रस्ले विश्वविद्यालय के इतिहासकार जैकब बर्टहार्ट ने बहुत अधिक बल दिया था। वह जर्मन इतिहासकार लियोपोल्ड वॉन राके के शिष्य थे। ठीक है, सन 1860 ईस्वी में जो है जैकब बर्हार्ट ने अपनी पुस्तक the civilization of the Renaissance in Italy में लिखा है कि मानववादी संस्कृति इस धारणा पर आधारित है कि व्यक्ति अपने बारे में स्वयं स्वयं निर्णय लेने व अपनी दक्षता को जो है आगे बढ़ाने में समर्थ है बेसिकली, है ना। तो यहाँ पर इन्होंने ये किताब लिखी बेसिकली, है ना। किताब किसने लिखी, जैकब बर्कहार्ट ने। ये बहुत बड़े हिस्टोरियन थे, इन्होंने पुस्तक लिखी। नाम क्या था इस पुस्तक का, याद रखना, एग्जाम में आ सकता है, the civilization of the Renaissance in Italy. किस तरीके से जो है यहाँ पर इटली जो है एक सभ्य शहर की, सभ्य देश की राह पर बढ़ा, उसके ऊपर जो पूरी है ये किताब लिखी गई है। इसमें लिखा है कि मानववादी संस्कृति इस धारणा पर आधारित है कि व्यक्ति अपने बारे में स्वयं निर्णय लेने व अपनी दक्षता को जो आगे बढ़ाने में समर्थ था। अब बेसिकली यहाँ पर जो लोग थे वो खुद क्या कर रहे थे भाई, जो लोग हैं वो स्वयं निर्णय ले रहे थे। पहले किसी का दबाव हुआ करता था, अब क्या है, अब थोड़ा थोड़ा यहाँ पर स्वायत्तता मिल रही थी इन्हें, तो इनके ये खुद डिसीजन ले पा रहे थे, है ना, थोड़े से पढ़े लिखे होते जा रहे थे, लोगों को थोड़ी सी जानकारी मिल रही थी, तो वो सारी जो चीजें इस किताब में इन्होंने दिखाई हैं। ठीक है, इटली के नगरों का जो है पुनर्स्थापन, पुनरुत्थान। इटली के नगर जो है इनकी पुनर्स्थापना हो रही थी भाई, इन्हें बसाया जा रहा था। तो देखो यहाँ पर पश्चिमी रोमन साम्राज्य के पतन के बाद, जो पश्चिमी जो रोमन साम्राज्य था इसका पतन हुआ था, मैंने आपको पिछले चैप्टर में बताया था। बाद बाद के इटली राजनीतिक और सांस्कृतिक केंद्रों का जो है विनाश हो गया। जैसा आप देखोगे जब धर्म युद्ध हो रहे थे, है ना, जब रोमन साम्राज्य का विनाश हुआ उसके बाद आप देखोगे नई नई जो जनजातियां होती हैं उभर के आती हैं। इस प्रकार से क्या होता है भाई, इटली जो इटली जो होता है वैसे जो बहुत फला फूला रोमन साम्राज्य के अंदर, उसका जो है विनाश होने लगता है, है ना, सांस्कृतिक रूप से राजनीतिक रूप से विनाश होना, टूट जाता है पूरा इटली। पश्चिमी यूरोप के क्षेत्र जो है सामंती संबंधों के कारण जो है नया रूप ले रहे थे। और अगर हम बात देखो, अगर हम बात करें पश्चिमी यूरोप की, है ना, इसमें एक नई व्यवस्था और आ गई थी। अगर हम चैप्टर में बात करें, पिछले ही चैप्टर में बताया था सामंती व्यवस्था आ गई थी, है ना, यहाँ पर सामंत आ गए थे। सामंती संबंधों के कारण जो है नया रूप ले रही थी और जो है लैटिनी चर्च ने नेतृत्व, लैटिनी चर्च के नेतृत्व में उसका एकीकरण हो रहा था। पूर्वी यूरोप जो है बाइजेंटाइन साम्राज्य के शासन में बदल रहा था, साथ ही साथ पश्चिम में इस्लाम एवं साझी सभ्यताओं का जो है निर्माण कर रहा था। तो अब यहाँ पे देखो पूरे यूरोप में कुछ ना कुछ चल रहा है। अगर हम पश्चिमी यूरोप की हम बात करें, यहाँ पे सामंती व्यवस्था आ गई है, है ना, चर्च जो है उनकी जो है ज्यादा मान्यता बढ़ती जा रही है, चर्च जो कह देंगे पत्थर की लकीर हो जाएगा। दूसरी तरफ जो पूर्वी रोम यूरोप जो है, यहाँ पर जो बैजेंटाइन साम्राज्य जो है, बैजेंटाइन साम्राज्य है ना, इसमें बदल गया, बैजेंटाइन साम्राज्य यहाँ पर शुरू हो गया था। और साथ ही साथ आप देखोगे पश्चिम में जो है इस्लाम एक साझी सभ्यता का जो है निर्माण कर रहा था। एक तरफ जो है इस्लाम का भी यहाँ पर निर्माण देखने को मिलता है। उस समय जो है इटली एक कमजोर देश था और अनेक टुकड़ों में बटा हुआ था। इटली बट चुका था भाई, बहुत सारे टुकड़ों में जो इटली उस टाइम पर बटा हुआ था। बैजेंटाइन साम्राज्य और इस्लामी देशों के बीच जो है व्यापार के बढ़ने से इटली के तटवर्ती बंदरगाह जो है पुनर्जीवित हो गए। अब हुआ क्या भाई, अब यहाँ पर मेन रोल जो है किसने निभाया। अब होता है ना जब आप पैसा आ जाता है तो आप सोच सकते हो, अब जब आप पे पैसा आ जाता है तो आप बड़े बड़े बदलाव के बारे में जो है सोच सकते हो। अब हुआ क्या भाई, जब बैजेंट जो बैजेंटाइन साम्राज्य जो था और जो इस्लामी देश थे इनके बीच व्यापार बढ़ा, है ना। और जब ये व्यापार बढ़ा, व्यापार बढ़ने से हुआ क्या, जो इटली के तटवर्ती जो क्षेत्र थे, इटली जो होगा देखोगे आप ये हाथ जैसा शेप है, ऐसा करके शेप है इटली का, जो इसके तटवर्ती जो क्षेत्र थे, है ना, इधर भी समुद्र है इधर भी है समुद्र, तो जो तटवर्ती क्षेत्र थे इनको जो है एक इनको पुनर्जीवन मिल गया, ठीक है, यहां से जो है ट्रेड होने लगा। बारहवीं शताब्दी से जब मंगोलों ने चीन के साथ जो है रेशम मार्ग से व्यापार प्रारंभ किया तो इसके कारण जो है पश्चिमी यूरोप देशों के व्यापार को जो है बढ़ावा मिला, है ना। अब यहां पर क्या हुआ, आप, आपको पता होना चाहिए, मंगोल बारहवीं शताब्दी में मंगोलों का रास्ता चीन पे आदि रशिया पे, दुनिया के लगभग जो है पच्चीस परसेंट हिस्से पे जो है इन्होंने कब्जा कर लिया था। जब मंगोलों का राज था चीन पे तो इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने रेशम मार्ग जो है, रेशम मार्ग याद करो दसवीं में पढ़ा होगा आपने, जो मार्ग चीन को यूरोप से और अफ्रीका से जोड़ता था, ठीक है ना। तो जब बारहवीं शताब्दी में जब मंगोलों ने चीन के साथ रेशम से व्यापार प्रारंभ किया तो इसके कारण पश्चिमी यूरोप के देश के जो है व्यापारों को बढ़ावा मिला। अब क्योंकि वो जो मार्ग था वो यूरोप को, वो चाइना को पश्चिमी देशों से जोड़ रहा था, तो यहाँ पर इसको व्यापार में बढ़ावा मिलता है। इससे जो है इटली के नगरों के मुख्य भूमिका निभाई। और इटली जो होता है इसमें देखो, इटली बीच में पड़ेगा ना बिल्कुल, जब कोई भी देखो रेशम का जो मार्ग है, अगर मैं मैप लाता हूँ तो आपको समझा था, ये चाइना है, तो जो रेशम का मार्ग पड़ेगा, ये देखो ये लाल सागर है, ये मेडिटेरेनियन सागर है, इधर जो है कहीं इटली पड़ेगा, तो यहाँ पर ये मुख्य केंद्र बन जाएगा। जो इटली जो होगा बेसिकली वो एक मुख्य केंद्र बन जाएगा जब यहाँ पर व्यापार होगा। फिर यहाँ पे देखा जाएगा कि जब इटली मुख्य केंद्र बन जाएगा तो इटली जो बहुत सारे टुकड़ों में टूटा हुआ था, अब यहाँ पर अलग अलग शहर बसेंगे, पैसा आ गया इन लोगों के पास। जब पैसा आ जाएगा तो ये यहाँ पर एक बहुत ही रिच जो कल्चर जो है, एक संस्कृति जो है, इसको जो है साझा करेंगे। ठीक है, चलिए देखो बाइजेंटाइन साम्राज्य और इस्लामी देशों के बीच जो है व्यापार, ये तो मैंने ऑलरेडी बता दिया है। ठीक है, देखो रेशम मार्ग की खोज से अब इटली के नगर अपने अपने को एक शक्तिशाली साम्राज्य के अंग के रूप में नहीं बल्कि स्वतंत्र नगर राज्यों के समूह में देखते थे। इटली के सर्वाधिक प्रसिद्ध नगर वेनिस और जिनेवा थे। अगर हम बात करें इटली के जो शहर थे, प्रसिद्ध शहर आज के टाइम पर भी है वेनिस और जिनेवा, यहाँ के धनी व्यापारी और अभिजात वर्ग के लोग शासन में सक्रिय रूप से भाग लेते थे, जिससे जो है नागरिकता की भावना पनपने लगी। तो बेसिकली हुआ क्या यहाँ पे, यहाँ पे जो धनी व्यापारी हैं, है ना, अब देखो यहाँ पर क्योंकि ये एक बहुत जरूरी केंद्र है, एक बहुत जरूरी केंद्र है, बहुत जरूरी केंद्र है। और यहाँ पर क्या हुआ भाई, यहाँ पे जो धनी व्यापारी हैं, अभिजात वर्ग के लोग जो हैं, है ना, ये सक्रिय रूप से, अभिजात वर्ग मतलब जो एरिस्टोक्रेट्स हैं, है ना, ये अमीर जो लोग हैं, ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं भाई, ये सक्रिय रूप से भाग ले रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर एक नागरिकता जो होती है, एक होता है ना एक देश की भावना जो होती है, क्योंकि यहाँ पर ज्यादातर जो रोल है किसका है भाई, व्यापारियों का है, एरिस्टोक्रेट्स का है, तो एक नागरिकता वाली जो भावना है वो यहाँ पर पनपने लगी थी। फिर आप देखोगे आगे चल के यही राष्ट्रवाद की भावना का यहाँ से ही जन्म होगा, ठीक है ना। मैं ये नहीं कह रहा राजा चले गए थे, राजा हैं अभी भी, बट अभी चल क्या रहा है बेसिकली, अभी चल ये रहा है कि यहाँ पर एक जो इटली है वो एक महत्वपूर्ण केंद्र की तरह जो उभर के सामने आ रहा है, एक व्यापारिक केंद्र की तरह जो उभर के सामने आ रहा है। जब व्यापार होगा, पैसा आएगा, पैसा आएगा तो यहाँ पर एक नई संस्कृति का जो है जन्म होगा, है ना, नई नई सांस्कृतिक चीजें जो उभर के सामने आएंगी, जिससे आप बोल सकते हो रेनेसांस का पीरियड, है ना, पुनर्जागरण बोलते हो यूरोप का। आगे बात कर लेते हैं थोड़ा सा, अब नया टॉपिक है हमारा, नया टॉपिक कौन सा, विश्वविद्यालय और मानवतावाद। अच्छा, कोई भी शब्द के एंड में जो है वाद लग जाता है, कोई भी शब्द के एंड में अगर वाद लग जाए तो इसका मतलब क्या हो जाता है बेसिकली, वो एक आइडियोलॉजी होती है, वो एक विचारधारा होती है। वाद का मतलब क्या होता है, एक विचारधारा होती है, मतलब उसे कोई एक जो समूह है वो फॉलो करता है, उसे मानता है, तो वो एक आइडियोलॉजी बन जाती है, विचार बन जाता है, जिस शब्द के एंड में वाद लग जाए। इज्म बोलते हैं इसे, ह्यूमनिज्म बोलते हैं इसे इंग्लिश में, है ना, विश्वविद्यालय। अब यहाँ पे हुआ क्या भाई, देखो जब यूरोप आगे बढ़ रहा था, जैसे मैंने पिछली क्लास में बताया था, बड़े बड़े जो शहर थे यूरोप के, जैसे हम बात करें वेनिस हो गया, ठीक है, और जो रो, जो रोमन के अंदर ही आया करता था, रोमन साम्राज्य के अंदर आया करता था, वेनेशिया, वेनिस, ये सब जो है बहुत बड़ा ट्रेड सेंटर बन जाते हैं, है ना। दुनिया के अलग अलग देश के जो लोग होते हैं यहाँ पे आते हैं भाई, ट्रेड करते हैं। तो जब भाई मैंने बताया था भाई, देखो जब कोई भी दुनिया के दूसरे देश के लोग आते हैं तो भैया अपनी सभ्यता भी अपने साथ में लाते हैं, अपना कल्चर भी अपने साथ में लाते हैं, ठीक है ना। तो वो जब ये जो एक सेंटर, ट्रेड सेंटर बन जाते हैं, तो उसके साथ साथ बहुत सारी जो चीजें चीजें होती है, कल्चरल एक्सचेंजेस जो होते हैं, सांस्कृतिक बदलाव जो देखे जाते हैं यहाँ पर वो अलग प्रकार के होते हैं। आप देखोगे ये जो ट्रेड सेंटर होते हैं वेनिस, वेनेशिया वगैरह, ये सब जो होते हैं बेसिकली यहाँ पर अलग चल रहा है, और ना दूसरे यूरोप में, रेस्ट ऑफ द यूरोप में कुछ आ, आ, अलग चीजें चल रही हैं, वो अभी भी उसी अंधकार में जी रहा है, लेकिन यहाँ पर जो है चीजें बदल गई हैं। यहाँ पर लोगों को सिर्फ अपने व्यापार से मतलब है भाई, यहाँ पर लोग पढ़ाई लिखाई पे ज्यादा जोर दे रहे हैं, लॉजिक्स पे ज्यादा जा रहे हैं, और जो धर्म के नाम पे लोगों को उल्लू बनाया जा रहा था वो यहाँ पर थोड़ा सा कम होने लगता है, है ना। बड़े बड़े लेखक आते हैं, बड़े बड़े जो आप बोल सकते दार्शनिक होते हैं वो आते हैं और यहाँ पर लोगों को समझाना शुरू करते हैं कि देखो ये जो तुम अभी जी रहे हो, है ना, ये जिस दबाव में तुम जी रहे हो उस दबाव में रहना छोड़ दो। और जब हम बात करें किसकी भाई, मानवतावाद। मानवतावाद क्या है भाई? मानवतावाद में यहाँ पर किस चीज को बताया गया बेसिकली? तो देखो एक आइडियोलॉजी, मानवतावाद क्या हो गया बेसिकली? अभी तक क्या था, अब तक लोग धर्म के नाम पर कुछ भी कर रहे हैं, धर्म के नाम पर ही हर चीज हो रही है, एक्स वाई जेड जो भी हो रहा है। अब यहां पे बोला गया कि देखो ये सब चीजें छोड़कर जो है हमें किस पे जाना पड़ेगा, हमें हमें जो है और भी चीजें सीखनी पड़ेंगी, हमें लॉजिक्स पे जाना पड़ेगा। पहले होता था ना कि भाई अगर पूरे यूरोप का जो मेन केंद्र है किसको माना जाता था, मेन सेंटर पूरे धरती का, चर्च को। लेकिन अब क्या जो भूमध्य सागर है उसको क्या माना जाएगा, वो जो है एक धरती का सेंटर होगा, भूमध्य रेखा जो जहां जाती है ना इक्वेटर पे। अब जैसे लोग जो है लॉजिक्स की बात कर रहे थे, साइंस की बात कर रहे थे, तर्क की बात कर रहे थे लोग कि तर्क हो हर चीज का, लिटरेचर पढ़ रहे थे लोग। तो यहां पर बोला गया कि भाई देखो ये धर्म जो है इसको एक हथियार की तरह इस्तेमाल ना करते हुए हम जो है धर्म के अलावा भी जो लॉजिक्स हैं दूसरे, आज की हम बात करें, आज के समय की हम बात करें, आज भी तो लोग रिलीजियस हैं भाई, आज भी तो लोग धार्मिक है काफी, भगवान को तो मानते हैं भाई, मैं भी मानता हूँ, सब मानते हैं, लेकिन भाई भगवान को हम मानते हैं वो एक चीज है, लेकिन भगवान को मानते हुए उस धर्म के नाम पर हम कुछ गलत काम कर रहे हैं अपने फायदे के लिए, तो वो गलत चीज है, ठीक है। तो इसी के बारे में पढ़ लेते हैं। तो देखो यूरोप में जो है सबसे पहले विश्वविद्यालय इटली के शहरों में स्थापित हुए। अब होता क्या भाई, यहां से जो अच्छे दिन शुरू हो जाते हैं यूरोप के, और यहाँ पे देखा गया कि इटली जो देश है भाई आज का, है ना, और यहां पर इटली में विश्वविद्यालय खोला गया भाई। विश्वविद्यालय की स्थापना होती है ग्यारहवीं शताब्दी से जो है पादुआ और बोलोनिया विश्वविद्यालय विधि शास्त्र के अध्ययन केंद्र रहे। तो बेसिकली यहाँ पर दो नए आप बोल सकते हो विश्वविद्यालय खोले जाते हैं, एक पादुआ और दूसरा बोलोनिया विश्वविद्यालय, ठीक है। ये केंद्र बने रहे क्योंकि इन नगरों में जो प्रमुख क्रियाकलाप व्यापार और वाणिज्य संबंधित है, इसलिए वकील और नोटरी की जो है बहुत अधिक जो आवश्यकता थी। अच्छा, अब बात करें, आप पहले भी अगर देखोगे ना, जैसे आज़ादी से पहले जितने बड़े बड़े लोग हुए, जितने भी, जैसे जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है, एम एन रॉय वगैरह, ये सब जो थे बड़े बड़े लोग, इन सब के पास डिग्री थी लॉ की। और आप देखोगे यहाँ पर एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी भी थी कि भाई जो संविधान सभा में जो भी लोग बैठे थे उसमें ज्यादातर सारे लोग क्या थे, वकील थे। तो उस टाइम की हम बात करें तो वकील की जो डिग्री हुआ करती थी ना, वो बहुत ज्यादा हुआ करती थी, है ना, बहुत ज्यादा मान्यता थी उसकी। तो आप इन शहरों की बात करें, हम इटली, क्योंकि उस टाइम पर बहुत ज्यादा फ्लरिश हो रहा था, उधर ट्रेड वगैरह बहुत होते थे, व्यापार बहुत ज्यादा हुआ करता था, तो जो स्टूडेंट्स थे, विद्यार्थी जो थे, उनकी जो वकील वाले जो होते हैं, जो नोटरी वाले जो होते हैं, बेसिकली नोटरी वाले, उनकी जो है वैल्यू बहुत ज्यादा थी, है ना। तो लोग जो वकालत पढ़ा करते थे वहां पर, ठीक है, कानूनों के अध्ययन में जो है एक बदलाव आया कि इसे जो है रोमन संस्कृत के जो है संदर्भ में पढ़ा जाने लगा। अब देखो रोमन संस्कृत की हम बात करें तो रोमन जब संस्कृत थी, रोमन रोमन साम्राज्य जब था तो बहुत फ्लरिश हुआ, बहुत यूरोप में काफी सारे जो है अच्छे अच्छे बदलाव आए रोमन साम्राज्य की अगर हम बात करें। लेकिन जैसे ही रोमन साम्राज्य का पतन होता है वैसे ही पूरा यूरोप जो है अंधकार में चला जाता है, है अलग अलग कुरीतियां चलने लगती हैं। तो यहाँ पर देखो अगर हम बात करें कानून का अध्ययन की हम बात करें, इसमें बड़े बड़े बदलाव आए, है ना, और उसको जो है रोमन संस्कृत के संदर्भ में जो है पढ़ा जाने लगा, है ना। जो जैसे हम बात करें मानवतावाद की, तो मानवतावाद में हुआ क्या बेसिकली, तो यहाँ पर जो बड़े बड़े टीचर्स थे यही तो सिखा रहे थे कि देखो यूरोप पहले कैसा हुआ करता था और कैसे जो अंधकार में आया और अब इस अंधकार से बाहर कैसे निकलना है। तो ये हमें क्या सिखाता है मानवतावाद, ह्यूमनिज्म, ठीक है। चलिए अब जैसे हम बात कर लेते हैं, कौन है ये, बहुत बड़े दार्शनिक थे बेसिकली, आप बोल सकते हो एक राइटर भी थे, है ना। इनका नाम है फ्रांचेस्को पेटॉक, है ना। तो इसकी हम बात करें, इस परिवर्तन का जो प्रतिनिधित्व करते थे, ठीक है। उसने जो है इस बात पर जोर दिया कि प्राचीन यूनानी और रोमन लेखकों की रचनाओं का जो है बहुत अच्छी तरह से जो अध्ययन किया जाना चाहिए। तो बेसिकली ये जो इंसान था बेसिकली, है ना, इसको लॉ की बहुत अच्छी जानकारी थी और इसने क्या बोला, इसने बोला कि जो प्राचीन यूनानी यूनानी और रोमन लेखक है, इनकी जितनी भी रचनाएं हुई हैं इन्हें बहुत अच्छे से अध्ययन करो, पढ़ो इन्हें, क्योंकि हमारा जो कानून है इन्हीं की तर्ज पे, इन्हीं की तर्ज पे बनाया गया है। पंद्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ में जो है मानवतावादी शब्द का शब्द उन शिक्षकों के लिए प्रयुक्त होता था जो व्याकरण, है ना। देखो ये जो मानवतावादी शब्द जो है ना, इसका कब इस्तेमाल किया गया, पंद्रहवीं शताब्दी में जो व्याकरण की बात कर लेते हैं, व्याकरण मतलब जो ग्रामर होती है, व्याकरण, है ना, अलंकार शास्त्र, कविता, इतिहास और नीति शास्त्र विषय पढ़ाते थे, है ना। क्योंकि ये जो लोग थे बेसिकली ये सीधे धर्म पे नहीं जाते थे भाई, है ना, ये धर्म के अलावा भी बहुत सारी चीजों पे बात करते थे, क्योंकि हर चीज में धर्म को लाना अच्छी बात नहीं है। कुछ ये करोगे तो भगवान गुस्सा हो जाएंगे। जैसे होता है ना कि जैसे ईसाई धर्म की हम बात करें तो पहले ऐसा मानते थे कि भाई ये सब हम सब क्या हैं, हम सिनर्स हैं, हम पापी हैं और हमें भगवान से डरना चाहिए बेसिकली, है ना। अब ये जो मानवतावादी वाले जो अध्यापक थे उन्होंने क्या बोला कि नहीं, आप भले ही पापी हो लेकिन आप भगवान की पूजा आप करोगे तो ये इन पापों से जो है आप मुक्त हो सकते हो। तो ये सारी बातें जो है की गई। ये विषय जो है धार्मिक नहीं थे, वरना उस कौशल पर जो है बल देते थे जो व्यक्ति चर्चा और वाद विवाद से जो है विकसित करता है। इन क्रांतिकारी विचारों ने अनेक विश्वविद्यालयों का जो है ध्यान आकर्षित किया। बेसिकली बोल, बोला गया है ना यहाँ पे कि ये जो विषय थे ना बेसिकली, जैसे व्याकरण की हम बात करें, इतिहास की बात करें, कविताओं की बात करें, जैसे इतिहास की हम बात कर लें क्योंकि मेरा पर्सनल फेवरेट सब्जेक्ट है इतिहास, तो इतिहास की यहाँ पे स्टडी की गई। यहाँ पे जो अध्यापक थे इतिहास पढ़ाते थे और बोलते थे कि देखो हमारा यूरोप जो था पहले कितना सही था रोमन साम्राज्य में, हमारी रोमन संस्कृति जो थी कितनी, आप बोल सकते हो कि रिच आप कल्चर था हमारा, रिच संस्कृति जो थी हमारी, लेकिन अब देखो क्या हो गया, है ना, और अब हमें क्या करना है। तो ये जो विषय थे ना बेसिकली ये धार्मिक नहीं थे, है ना, जो आ, समाज में चल रहा था, जो वाद विवाद चल रहे थे, उन पर जो है चर्चाएं हुआ करती थी, उन पर लॉजिक्स दिए जाते थे। तो यहाँ पर हुआ क्या, तो ये जो विश्वविद्यालय थे तो पूरी दुनिया जो थी बेसिकली, जो स्पेशली यूरोप की बात करें, उनका ध्यान जो है काफी आकर्षित हुआ इन यूनिवर्सिटीज की तरफ, ठीक है ना। तो देखो जैसे हम बात करें फ्लोरेंस धीरे धीरे जो है एक प्रसिद्ध विश्वविद्यालय बन गया। फ्लोरेंस की बात करें, काफी एक, एक विश्वविद्यालय है बेसिकली, नाम पे कंफ्यूज मत होइएगा। फ्लोरेंस जो है क्या है, धीरे धीरे क्या बन गया है, बहुत ही फ़ेमस विश्वविद्यालय बन गया। जैसे हमारे भारत की हम बात करें, नालंदा विश्वविद्यालय था। यह इटली के जो है सबसे जीवंत बौद्धिक नगर के के रूप में जाना, जाने लगा। फ्लोरेंस नगर जो है, दांते अली गहरी, कौन है ये भाई? तो ये लेखक है है ना? और जोटो जोटो कौन थे भाई? एक कलाकार थे, मतलब ये पेंटिंग्स वगैरह बनाया करते थे और ये लेखक थे, है ना? तो हम बात करें फ्लोरेंस नगर जो है दांते और जोटो के कारण जो सर्वाधिक प्रसिद्ध हुआ। और ये बहुत बड़े बड़े कौन थे भाई? ये बहुत बड़े बड़े लेखक थे, कलाकार थे, ठीक है? चलिए, रेनेसा व्यक्ति शब्द का प्रयोग जो है प्राय उस मनुष्य के लिए किया जाता है जिसकी अनेक रुचियों हो और अनेक कलाओं में जो है उसे निपुणता प्राप्त हो। अब जैसे रेनेसा जो पीरियड है ना, रेनेसा मतलब स्वर्ण युग। अब रेनेसा जो शब्द है ये किस व्यक्ति के लिए उपयोग किया गया है? कि पहले क्या था भाई, पहले ना आप भैया ना बीच में धर्म आ जाता था, धर्म के नाम पे सब कुछ हो रहा था कि कहीं भी अगर आप पेंटिंग वगैरह बना रहे हो, कुछ भी बना रहे हो, तो भाई उसमें सबसे पहले जीसस है ना, जो भी धार्मिक चीजें हैं उसमें सबसे पहले हर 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 जगह धर्म को घुसा रखा था, हर जगह। लेकिन ये जो लेखक है इन्होंने बदलना शुरू किया। इन्होंने जो है पहले जो कविताएँ वगैरह लिखी जाती थी उसमें जो है धर्म का चर्चा करना बहुत जरूरी है। लेकिन अब क्या हुआ भाई, है ना, धर्म की चर्चा करना, राजा की बड़ाइयां करना काफी, क्योंकि राजा क्या है भाई, राजा तो भगवान का प्रतिनिधित्व कर रहा है, है ना, तो ये सब करना बहुत जरूरी था। लेकिन भाई ये दांते वगैरह जो कला, ये जो लेखक आए, इन्होंने बदलना शुरू किया भाई। इन्होंने कविताएं लिखी, बहुत प्यारी प्यारी कविताएं लिखी जिसमें उन्होंने कहीं भी धर्म का जिक्र नहीं किया, है ना। इन्होंने अलग अलग तरीके, ये जो जोटो जो थे, इन्होंने, ये कलाकार थे बहुत बड़े, इन्होंने अलग अलग पेंटिंग्स बनाई, अलग अलग मूर्तियां बनाई जो भगवान की नहीं थी, ठीक है ना। चलो देखो, रेनेसा व्यक्ति जो है शब्द का प्रयोग जो है प्राय उस मनुष्य के लिए किया जाता है जिसकी जो है अनेक रुचियां हैं, है ना, अनेक रुचियां जैसे कलाओं में अलग अलग रुचियां हैं, उनको, उनके लिए जो हम आप बोल सकते हो ये जो रेनेसा शब्द जो है वो इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, कि किसी भी इंसान को कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए भाई, है ना। आप आजाद हो, आप जो चाहे वो कर सकते हो, आप जो चाहे जिस धर्म को चाहो आप उस धर्म को आप अपना सकते हो, आपकी रुचि के हिसाब से चीजें होंगी। पहले ऐसा नहीं था ना, पहले तो आप धर्म के खिलाफ कुछ बोलो भाई सीधा सूली पे, लेकिन अब क्या भाई, अब यहां पर लोगों को थोड़ी आजादी दी गई कि आप जो चाहो जिस धर्म में चाहो, आपकी जैसी जिस धर्म में रुचि है आप उसे अपना सकते हो, जो चाहो वो कर सकते हो, ठीक है ना। इतिहास का, इतिहास का जो है मानवतावादी दृष्टिकोण। अब भाई हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा इस मानवतावादी दृष्टिकोण की और अच्छे से थोड़ी हम चर्चा करते हैं। तो देखो, मानवतावादी मानते थे कि रोमन साम्राज्य के पतन के बाद जो है अंधकार युग प्रारंभ हुआ, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया है, है ना। उनका मानना क्या था भाई, मैंने क्या बताया, मैंने बताया मानवतावादी कौन है, जो अध्यापक है, जो विश्वविद्यालय के अध्यापक हैं, जो लॉजिक्स पे, तर्क पर जोर दे रहे हैं, जो व्याकरण, विज्ञान, इतिहास, इन सब की जो है बहुत अच्छे से जो है क्या कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं। और इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि भाई जैसे ही रोमन साम्राज्य का जो है पतन होता है, वैसे ही एक अंधकार के युग में जो है यूरोप आ जाता है, ठीक है। उनकी आ, उनकी ही भांति जो है बाद के विद्वानों ने बिना कोई प्रश्न किए यह मान लिया कि यूरोप में चौदहवीं शताब्दी के बाद जो है नए युग का जन्म हुआ। और ऐसा बोला जाता है कि भाई देखो कि यूरोप में नए युग का प्रारंभ कब हुआ, तो चौदहवीं शताब्दी के बाद ये सारी जब चीजें होना शुरू हुई है ना। मानवतावादियों का तर्क था कि मध्य युग में चर्च ने उन, उन लोगों की जो है सोच को इस तरह जकड़ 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 रखा था कि यूनान और रोमन वासियों का समस्त ज्ञान उनके मन मस्तिष्क से निकल चुका था। समझ में आ गया कि भैया ये जो देखो मैंने बताया ना कि जैसे ही रोमन साम्राज्य का पतन हुआ, कौन आ गया भाई, कौन पावरफुल हो गया, चर्च।
पहला प्रथम वर्ग पादरी। तो इन्होंने अपने फायदे के लिए इस तरीके से मस्तिष्क में, मतलब दिमाग में इस तरीके से धर्म के नाम पर डर बनाना शुरू किया, लोगों का मन ऐसा जकड़ लिया कि जो रोमन संस्कृत जो थी ना, वो तो किसी भी यूरोप के इंसान के अंदर रही नहीं, वो तो बिल्कुल धकल। जैसे हम अपनी बात करें, अपनी संस्कृत की बात करें, तो अंग्रेजों ने क्या किया भाई, अंग्रेजों ने हमें पिछड़ा हुआ देखा है, लेकिन अगर आप देखोगे पूरे इतिहास को तो भैया हमारा जो भारत था वो सोने की चिड़िया हुआ करता था, ठीक है। चलिए, तो मानवतावादियों ने आधुनिक शब्द का प्रयोग जो है पंद्रहवीं शताब्दी से प्रारंभ होने, होने वाले काल के लिए किया है। तो भैया अगर हम बात करें आधुनिक, ये जो शब्द है आधुनिक, ये कब इस्तेमाल किया, ये कब इस्तेमाल किया गया, तो ये पंद्रहवीं शताब्दी के बाद जो है इस्तेमाल किया गया। और देखो ऐसा नहीं होता कि भाई देखो कोई वो पीरियड है कि हाँ चलो आज से ही एक स्वर्ण युग की शुरुआत हो रही है। तो भाई जैसे आज की, जैसे हमारे बहुत बड़े बड़े हिस्टोरियंस हैं, है ना, जैसे अठारहवीं उन्नीसवीं सदी में बहुत बड़े बड़े इतिहासकार आए, तो उन्होंने पूरे पूरा इंटरप्रिटेट किया, पूरे इतिहास को इंटरप्रिटेट किया, देखा, उसे जाना, समझा, और फिर उन्होंने पता लगाया कि देखो यहाँ से जो है यूरोप की किस्मत बदलनी शुरू हुई, और जहां से किस्मत बदलनी शुरू हुई तो उसको हमने स्वर्ण युग बोल दिया, ठीक है। तो वो चौदहवीं शताब्दी से जो है बदलनी शुरू हो गई थी। विज्ञान और दर्शन, अरबियों का जो योगदान। अब यहाँ पर विज्ञान की हम बात कर लेते हैं और दर्शन की, अलग अलग दर्शन जो है इनकी जो है हम बात कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो मध्यकाल में जो है ईसाई चर्चों और मठों के विद्वान जो है यूनानी और रोमन विद्वानों की कृतियों से परिचित थे, परंतु जो है उन्होंने इन रचनाओं का जो है प्रसार प्रचार नहीं किया। चौदहवीं शताब्दी में जो है अनेक विद्वानों ने प्लेटो और अरस्तु के ग्रंथों के अनुवादों को पढ़ना शुरू किया। इसके लिए जो है वे यूरोपीय विद्वानों ने जो है नहीं वरन अरबी अनुवादों के ऋणी थे, जिन्होंने जो है अतीत के पांडुलिपियों का जो संरक्षण व अनुवाद बड़ी सावधानी के साथ किया। अरबी भाषा में प्लेटो को अफलातून और एरिस्टोटल को जो है अरस्तु के नाम से जाना जाता है। टोलेमी के अलमजेस्ट के अरबी अनुवाद में उपपद अल का जो है उल्लेख है, जो कि यूनानी और अरबी भाषा के मध्य स्थापित रहे संबंधों को दर्शाता है। तो बेसिकली इसका देखो मतलब क्या है, देखो ये अभी जितना भी हमने पढ़ा है ना, बेसिकली किसकी बात हो रही है यहाँ पर, यहाँ पर अरबियों की बात हो रही है। अब जैसा होता है क्या, देखो जैसे हम भारत की बात करें तो भारत का जो इतिहास था, है ना, ये भी कहीं छुप गया था भाई। अंग्रेजों ने तो अलग ही आ, हमारे इतिहास को समझा, जाना, परखा, लेकिन जो हमारे हिस्टोरियंस थे उन्होंने फिर से जब उठा के पढ़ा तो उन्हें अलग अलग चीजें पता चली, है ना, जो बड़ी बड़ी जैसे अशोका के बारे में, अशोका स्तंभ के बारे में, अशोका की पूरी फैमिली जो थी उसके बारे में, शिवाजी के बारे में, तो ये सारी जो चीज थी बेसिकली हमें पता लगनी शुरू हुई। तो ऐसे अगर इनकी हम बात करें, इनकी यूरोप की हम बात करें, तो देखो जो अरबी थे, जो अरबी हिस्टोरियंस जो थे, इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने चौदहवीं शताब्दी की बात हो रही है, चौदहवीं शताब्दी, चौदहवीं शताब्दी में प्लेटो थे, बहुत बड़े दार्शनिक थे। अरस्तु की हम बात करें, ये बड़े बड़े दार्शनिक थे, इनके ग्रंथों को उठाकर जो है इनका अनुवाद करना शुरू किया, है ना। इसके लिए जो है वह यूरोपीय विद्वानों के नहीं वरना आ, आ, यूरोपीय विद्वानों की नहीं बल्कि अरबी अनुवादों के जो है रेडी थे, क्योंकि ये जो भाई इनका जो अनुवाद किया गया था किसने किया था अरस्तु, प्लेटो और अरस्तु की हम बात करें तो अरबी जो अनुवाद जो हिस्टोरियंस थे या फिर जो अनुवाद किया करते थे, इन्होंने इसको जाना परखा और जो पुरानी पांडुलिपियां मिली उनको जो है अच्छे से संरक्षण किया, उनका अनुवाद किया और यहाँ पे बहुत सारी चीजें जानने की कोशिश की। अरबी भाषा में जो है प्लेटो को, ठीक, क्या बोला जाता था अरबी भाषा में प्लेटो को जो है अफलातून और एरिस्टोटलिस की हम बात करें, ये भी बहुत बड़े दार्शनिक थे, हिस्टोरियन थे बहुत बड़े, इन्हें अरस्तु के नाम से जो है जाना जाता था। तो बेसिकली हम बात करें अरबियों का जो है बहुत बड़ा योगदान रहा है, कहने का मतलब यह है। मुसलमान लेखकों जिन्हें जो है इटली में ज्ञानी माना जाता था, जैसे अरबी के हकीम और मध्य एशिया के दार्शनिक इब्न सीना, है ना, ये कौन थे? बहुत बहुत बड़े दार्शनिक थे, तथा आयु विज्ञान विश्वकोश के जो लेखक अल राजी, स्पेन के जो अरबी दार्शनिक इन इब्न रश्द के दार्शनिक ज्ञान और धार्मिक विश्वासों के मध्य रहे तनावों को दूर करने के लिए जो है कोशिश की। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर किसकी बात हो रही है? स्पेन की बात हो रही है। स्पेन भी एक बहुत बड़ा ट्रेड सेंटर था भाई, स्पेन इटली वगैरह की हम बात करें तो यहाँ पर जो है हम बात कर लेते हैं अरबी दार्शनिकों की, इनकी बहुत ज्यादा इज्जत हुआ करती थी, है ना। ये क्या करते थे भाई, ये इन्होंने बहुत सारी चीजें बताई, इन्होंने बहुत, बहुत बड़े बड़े जो हिस्टोरियंस फैक्ट जो थे उनको अनुवाद किया, बताया उनके बारे में। तो यहाँ पर जो अरबी विद्वान जो थे, अरबी दार्शनिक जो थे बड़े बड़े, जैसे इब्न सिना की बात हो रही है यहाँ पर, अल राजी की बात हो रही है, इब्न रश्द की बात हो रही है, इन बड़े बड़े दार्शनिक जो थे इनका ज्ञान को लिया, है ना, ज्ञान और धार्मिक विश्वासों के मध्य रहे तनावों को दूर करने की जो है कोशिश की। मानवतावादी अपनी जो है बात को लोगों तक तरह तरह से पहुंचाने लगे। यद्यपि विश्वविद्यालयों में कानून, आयुर्विज्ञान और धर्मशास्त्र का दबदबा रहा, फिर भी जो है मानवतावादी विषय धीरे धीरे जो है स्कूलों में पढ़ाए जाने लगे, है ना। तो देखो ये जो विषय थे बेसिकली History, आर्ट्स, साइकोलॉजी, है ना, और ये जो दार्शनिक जो साइकोलॉजी है और जो आप बोल सकते हो एक फिजियोलॉजी जो है बेसिकली, है ना, इनकी हम बात करें तो ये पढ़ाया जाना, सोशियोलॉजी जो है, ये सारी जो है पढ़ाए जा रहे थे। मतलब ये है क्या, मानवतावादी चीजें, लॉजिक्स पे हम जा रहे हैं, तर्क पे हम जा रहे हैं। अब तक तो इंसान किस में मिला हुआ था, धर्म पे, धर्म के नाम पे चीजें हो रही थी, लेकिन अब क्या भाई इंसान का दिमाग चल रहा था क्योंकि एजुकेशन थी, और इन मानवतावादी अध्यापकों का, दार्शनिकों का बहुत बड़ा जो है रोल रहा है। अब बात कर लेते हैं कलाकार और यथार्थवाद। अच्छा, यथार्थवाद क्या होता है? इसको हम कहते हैं रियलिज्म। मतलब यथार्थवाद में बेसिकली होता है कि हम ना बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल हो जाते हैं। ये जो भौतिक चीजें जो दिख रही हैं, जिसे हम छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, है ना, टच कर सकते हैं, उनके बारे में जो हम ज्यादा सीखने की कोशिश करते हैं, रियलिज्म। हम रियलिज्म में ज्यादा जीते हैं। यथार्थवाद क्या है बेसिकली? रियलिज्म होता है बेसिकली, है ना। जो चीजें टच हो उनके हम रियलिज्म में बेसिकली एक काइंड ऑफ एक आइडियोलॉजी होती है, जो एक विचारधारा होती है जो ये बताती है कि देखो ये जो संसार है, ये जो भौतिक चीजें आपको दिख रही हैं यही सत्य है, ये जो भौतिक चीजें दिख रही हैं यही सत्य है।
जो चीजें प्रैक्टिकली दिख रही हैं आपको, जिसका लॉजिक है, तर्क है इसका, है ना, जो चीजें आप टच कर सकते हो, छू सकते हो, यही एक क्या है, यही एक, यही चीज है, यही पूरी दुनिया है बेसिकली, है ना। तो यहां पर हम बात करते हैं किसी कलाकारों की यथार्थवाद की। तो देखो, मानवतावादी विचारों को फैलाने में औपचारिक शिक्षा ने अतिरिक्त जो है कला, औपचारिक शिक्षा के अतिरिक्त, मतलब अगर हम बात करें औपचारिक शिक्षा को छोड़ने, शिक्षा ने तो अपना काम किया ही किया है, इसके अतिरिक्त जो है कला ने, वास्तुकला और ग्रंथों ने भी जो है सहयोग प्रदान किया। रोमन साम्राज्य के पतन के हजारों वर्ष बाद भी जो है प्राचीन रोम और उजड़े नगरों के खंडहरों से कलात्मक मूर्तियां प्राप्त हुई थी, जिनका जो अध्ययन किया गया। समझ में आया? यानी कि यहाँ पर वही तो बात हो रही, रियलिज्म की हम बात कर रहे हैं, जो चीजें हमारे पास हैं, जिन चीजों को हम टच कर सकते हैं, उनका हमने अध्ययन करना शुरू किया, क्योंकि वही सत्य था। अब जैसे रोमन साम्राज्य के बारे में जो है लोग भूल चुके थे, क्योंकि बीच में जो अंधकाल रहा था, यहां पर सब चीजें मिट चुकी थी, लोग को इतना मौका ही नहीं दिया गया कि वो अपने दिमाग को खोल सके। बस ये बता दें कि भगवान है जो है, है ना, लोगों को इतना मौका दिया ही नहीं गया। अब जहां पे क्या था, अब जो है यहाँ पर जो नए नए दार्शनिक थे, नए नए टीचर जो थे, नए नए कलाकार आए, इन्होंने जो पुराने पुराने खंडर हैं रोमन साम्राज्य के, पुरानी जो मूर्तियां हैं, उनको अध्ययन करना शुरू किया, उनसे जो है कुछ शिक्षा लेनी प्राप्त की कि भैया हमारी जो History थी, हमारा इतिहास जो था वो कितना रिच था। क्योंकि हम रोमन साम्राज्य की बात करें, वो रोमन साम्राज्य काफी फ्लरिश हुआ था, काफी फला फूला था, ठीक है। <clears throat> अब क्या हुआ देखो, 1461 की हम बात करें, ईस्वी की हम बात करें, में जो है हम बात करें किसकी, दोनांतलों की, है ना। दोनांतलों एक आप बोल सकते हो कलाकार का नाम है। तो दोनांतलों ने सजीव मूर्तियां बनाकर एक नई परंपरा स्थापित की, जिससे जो है प्रेरणा लेकर कलाकारों द्वारा हूबहू मूल आकृति जैसी जो मूर्तियों को जो है बनाना, बना, बनाया जा सकता था बेसिकली। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है जो सजीव मूर्तियां जो होती हैं, ठीक है ना, उन्हें बनाना शुरू किया। किसने शुरू किया ये, ये परंपरा शुरू किसने की, ये परंपरा शुरू की दोनांतलों ने। इनका नाम याद रखना। इन्होंने जो सजीव मूर्तियां जो बनाई जाती हैं, आज के टाइम भी आप बहुत सारी सजीव मूर्तियां देखते होंगे, ये बनाना शुरू किया और फिर यहीं से जो है एक प्रचलन शुरू हो जाता है, ठीक है। जो लोग जो है यथार्थवाद में जी रहे थे, रियलिज्म में जो है जी रहे थे कि जो दुनिया है, ये दुनिया में जो चीजें दिख रही है यही सत्य है। बेल्जियम मूल के हम बात करें, बेल्जियम मूल के एक आ, हम बात करेंगे इनकी ऑन्डियस वैलियस की, है ना। तो बेल्जियम मूल के थे ऑन्डियस वैलियस की बात करें तो पा, पादुआ विश्वविद्यालय में आयुर्विज्ञान के जो है प्राध्यापक थे और ये अध्यापक थे, ठीक है। वे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने जो है सूक्ष्म परीक्षण के लिए जो मनुष्य के शरीर की चीरफाड़ की तथा शरीर क्रिया क्रिया विज्ञान की शुरुआत की। समझ में आया? मतलब ये ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने सूक्ष्म परीक्षण क्या होता है, छोटी छोटी चीजें जानने के लिए कि इंसान, इंसान के शरीर के अंदर है क्या, तो इन्होंने इंसान को चीरफाड़ की, इंसान के अंदर है क्या, वो जानने की कोशिश की। तो भैया अब जैसे आप देख रहे हो कि आप, भाई देखो, उससे पहले लोगों ने अंदर देखा ही नहीं था होता क्या था बेसिकली, इतने कभी रिसर्च की नहीं गई थी इस पे।
कि इंसान के शरीर के अंदर क्या क्या चीजें होती हैं, मतलब जो चीजें क्या होती हैं वो पहले चीड़फाड़ हुई होगी, लेकिन कभी किसी ने स्टडी नहीं की इंसान के शरीर की कि इंसान के शरीर के अंदर क्या है। और भैया जब तक इंसान के शरीर के अंदर तुम पता नहीं लगाओगे तो विज्ञान का विकास कैसे होगा। ये जो मेडिकल साइंस इतनी आगे पहुंच गया है, तरह तरह की बीमारियों की जो है इलाज है, ये बिना तुम जब तक शरीर का परीक्षण नहीं करोगे तो बिना शरीर के परीक्षण किए आपको कैसे पता चलेगा, ठीक है। तो ये पहले एक ऐसे आप बोल सकते हो एक वैज्ञानिक थे, ऑर्नियस वैलियस की बात करें तो इन्होंने पहले जो है इंसान के शरीर की जो है चीड़फाड़ की और उसका अध्ययन करने की कोशिश की। <clears throat> हम बात कर लेते हैं लियोनार्डो की, है ना, लियोनार्डो दा विंची, <clears throat> ये बहुत बड़े क्या थे भाई, कलाकार थे, है ना। एक दा विंची कोड करके मूवी भी है। तो लियोनार्डो दा विंची एक चर्चित कलाकार थे। इसकी जो है अभिरुचि वनस्पति विज्ञान, शरीर रचना विज्ञान से लेकर गणित शास्त्र और कला तक विस्तृत थी। जैसे आप एक बहुत ही फेमस शायद पेंटिंग है मोनालिसा की, शायद वो भी शायद इन्होंने ही बनाई थी, एक बार सर्च करना, शायद यही थे, विंची तो था एंड में, शायद यही थे कलाकार, क्योंकि कला, ये मतलब ये मल्टी टैलेंटेड थे। ये एक आप बोल सकते हो इनको वनस्पति विज्ञान जो है, ये पेड़ पौधों की काफी रिसर्च किया करते थे, है ना। शरीर की जो रचना है उससे संबंधित जो विज्ञान है उसे काफी पढ़ा करते थे, और ये गणित गणितज्ञ भी थे, और इनका जो है कला में भी काफी रुचि थी इनकी, तो मल्टी टैलेंटेड थे, है ना, लियोनार्डो दा विंची। उसने ही जो है मोनालिसा है ना, देखो वही है, है मैं बिल्कुल सही था, मोनालिसा की पेंटिंग इन्होंने बनाई है, ठीक है। हाँ, तो मोनालिसा और द लॉस्ट सफर जैसे विश्व प्रसिद्ध चित्रों का जो निर्माण किया, मोनालिसा है ना, ये पेंटिंग इन्होंने बनाई है। इटली के चित्रकारों ने मूर्तिकारों की तरह जो है यथार्थ चित्र बनाने की कोशिश की। तो इटली की हम चित्रकार की बात करें तो उन्होंने भी एक चित्र बनाने की कोशिश की, यथार्थ चित्र मतलब बिल्कुल रियल जो दिखते हैं जो वैसे। शरीर रचना विज्ञान, रेखा गणित, भौतिकी और सौंदर्य की उत्कृष्ट भावना से जो है इटली की कला को जो है नया रूप दिया गया, जिससे जो है बाद में यथार्थवाद कहा जा। यथार्थवाद की यह परंपरा 19वीं शताब्दी तक चलती रही। तो यही क्या था, यही यथार्थवाद था। यथार्थवाद मतलब क्या है, बेसिकली हम रियलिज्म में जी रहे हैं। अब दुनिया जो है ये जो भौतिक चीजें हैं यही सत्य मान रही है, ठीक है। क्लियर हुआ? फटाफट से तो हाँ या ना। आगे बढ़ते हैं, अब वास्तुकला की हम बात कर लेते हैं। तो देखो पुरातत्वविदों द्वारा जो है रोम नगर के अवशेषों का जो उत्खनन किया गया। पुरातत्वविदों कौन होते हैं भाई? जो जमीन की खुदाई करते हैं, फिर जमीन की खुदाई करके चीजें जो निकलती हैं उनका अध्ययन करते हैं, उन्हें आर्कियोलॉजिस्ट बोल देते हैं, हिंदी में उसे पुरातत्वविदों बोल देते हैं, ठीक है। उन्होंने क्या किया भाई, जब रोम के जो नगर थे, जहां जहां रोम साम्राज्य फैला हुआ था, यहां पर खुदाई की, खनन किया भाई, यहां पर उत्खनन किया, है ना, और जो भी अवशेष मिले उनको जो अध्ययन करना शुरू किया। इसने जो है वास्तुकला की एक नई शैली को जो है प्रोत्साहित किया, जिसे जो है अब शास्त्रीय शैली कहा जाता था। तो ये एक नई एक वास्तुकला थी, समझ में आ गया, एक नई जो है वास्तुकला थी। जल्दी से बताओ हाँ या ना, क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है बताओ पहले, क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा? सर साइड हट जाइए थोड़ा, स्क्रीनशॉट ले लो, एक मिनट साइड हट जाता हूँ। वैसे सारी चीजें तो मिल जाती हैं बेटा तुम्हें, ये सारी चीजें तो तुम्हें मिल जाती हैं पहले से, ले लो।
ठीक है, हाँ समझ में आ गया। अरे वास्तुकला का बेटा मतलब होता है काइंड ऑफ एक जो इंग्लिश में वैसे वो बोलते हैं आर्किटेक्ट, है ना, जो इमारतें वगैरह होती हैं, पुरानी पुरानी इमारतें होती हैं, पुराना आर्किटेक्ट जो होता है नई नई डिजाइनों का, तो उसे हम बोल देते हैं, है ना। तो इसी ने क्या दिया, इसी ने जो है नई जो वास्तुकला की जो है नई शैली को जो है प्रोत्साहित किया। इटली में जो है चित्रकारों और शिल्पकारों, चित्रकार और जो चित्र बनाते थे, शिल्पकार मतलब जो हाथों से बनी हुई चीजें बनाते हैं, शिल्प छोटी छोटी चीजें होती हैं हाथों से बनी हुई, ने जो है भवनों को लेप चित्रों, मूर्तियों और उभरे चित्रों में जो है सुसज्जित किया। मतलब इन चीजों को जो है दोबारा से दोबारा से एक नया रूप दिया जा रहा था, है ना। जो अवशेष मिले थे उन्हें जो है एक नया चित्र दिया जा रहा था। माइकल एंजेलो बुआनार्तो एक कुशल चित्रकार, मूर्तिकार एवं वास्तुकार था। उसने जो है पोप के सिस्टीन चैपल भीतरी छत में जो है लेप चित्र दीप पाइटा नामक जो है प्रतिमा और सेंट पीटर गिरजे के गुम्बद का जो है डिजाइन बनाया। तो बेसिकली ये सारे चित्रकार थे, है ना। एक जो पोप कौन होते हैं, बेसिकली पोप जो है सबसे बड़ा जो धर्मगुरु होता है ईसाइयों में, उसे पोप बोलते हैं, है ना। तो इसने जो है ये जो के जो सिस्टीन चैपल नाम का जो चर्च था, बेसिकली इसके भीतर जो चित्र बनाए, है ना, दीपाइटा नामक जो है प्रतिमा बनाई, सेंट पीटर गिरजे के गुंबद का डिजाइन बनाया, इसकी जो जो सेंट पीटर गिरजा गिरजा घर जो था, जो चर्च था, इसकी गुंबद का डिजाइन किया, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें हो रही थी। प्रथम मुद्रित पुस्तकें। अच्छा, अब यहाँ पे एक यहाँ पे एक चीज आपको और पता होनी चाहिए कि देखो ये जो लोग लोगों का इतना विकास हो रहा है, यूरोप के जो लोगों का इतना विकास हो रहा है, लोग इतने एडवांस हो रहे हैं, बेसिकली इतने लिबरल हो रहे हैं, इतने उदारवाद जो हो रहे हैं, लोगों की सोचें जो बदल रही है, उसमें सबसे जरूरी जो महत्वपूर्ण भूमिका रही है वो किसकी रही है, वो जो है मुद्रित पुस्तकों की रही है। जो पुस्तकें छप के आया करती थी उनकी बहुत ज्यादा जो है वैल्यू रही है। क्योंकि आज के हम टाइम पे बोलते हैं ना कि आप किताबें पढ़ोगे तो आप दुनिया से अलग दिखोगे, आप दुनिया से ऊपर उठ जाओगे अगर आप किताबें पढ़ते हो तो। किताबों में ज्ञान होता है, फोन वोन से थोड़ा दूर रहा करो, किताबें पढ़ा करो। आपने बहुत सारे लोगों को सुनते हुए सुना होगा, आप, है ना, कहते हुए सुना होगा। तो यहाँ पे हम बात किसकी कर लेते हैं, प्रथम मुद्रित पुस्तकों की बात कर लेते हैं। जब भाई मुद्रित मुद्रण क्रांति जो हुई, आपने भी क्लास टेंथ में एक चैप्टर पढ़ा होगा, मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया, वहां पर दिखाया गया कि भाई मुद्रण का कितना बड़ा रोल रहा है दुनिया को बदलने में। तो कहीं ना कहीं मुद्रण का, छपाई का बहुत बड़ा जो है रोल रहा है, ठीक है। चलिए, तो 1455 ईस्वी में जो है जर्मन मूल के जोहानेस गुटनबर्ग ने जो है पहले छापेखाना का निर्माण किया। ये तो आपने टेंथ में ही पढ़ा होगा। 1455 ईस्वी की हम बात करें तो यहाँ पर जो जोहानस गुटनबर्ग जो थे जर्मनी के थे, इन्होंने जो है मशीन बना ली थी, है ना, जिसे गुटनबर्ग प्रेस बोला गया। और यहाँ पर जो है इसने पहली जो किताब छापी थी बाइबल छापी थी। इसके छापे खाने में 1455 ईस्वी में जो है सर्वप्रथम बाइबल, है ना, बाइबल छापी गई थी। एक सौ पच्चीस या 180 थी शायद, 180 यहाँ पे कॉपियां छापी गई थी इसकी एक साल के अंदर, एक या दो साल के अंदर। छापे खाने के आविष्कार में जो है अब नए विचारों का प्रचार करने वाली एक मुद्रित पुस्तक सैकड़ों पाठकों के पास शीघ्रता से पहुंच सकती थी भाई, है ना। अब क्या था भाई, जब कुछ भी हुआ करता था तो पहले लोगों को पता नहीं चलता था। पहले जो बहुत ही एलिट क्लास के लोग होते हैं, कुलीन वर्ग के लोग जो होते हैं, वही सिर्फ पढ़ पाते थे। अब क्या हुआ भाई, अब आम इंसान भी जो है पढ़ सकता था। पंद्रहवीं शताब्दी तक जो है अनेक क्लासिकी ग्रंथों का जो है मुद्रण इटली में हुआ था। छपी हुई, देखो मुद्रण की अब आप थोड़ी सी अगर डिटेल में जाओगे, हिस्ट्री जाओगे, तो मुद्रण सबसे पहले कहां आया था, चाइना में आया था। वुड ब्लॉक प्रिंटिंग चाइना में चलता था।
चाइना से फिर आप देखोगे अरब वाले जो लोग हैं, अरब अरब चला गया, अरब में, अरब के जो देश है वहां पर, है ना, चाइना से जब आक्रमण हुआ, ये जो इस्लामिक जो राजा थे इनका जब आक्रमण हुआ चाइना में, तो ये वहां पे चला गया मुद्रण अरब देशों में। और यूरोप में कैसे गया, तो भैया मैंने बताया था आपको क्लास टेंथ में चैप्टर पढ़ा होगा आपने, है ना, मार्को पोलो आया था और वो चाइना से यूरोप में लेके गया था जब अपने घर गया था इटली में, तो वो जो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग जो है वहां पे चली गई इटली में, ठीक है। ऐसे धीरे धीरे विकास हुआ है यूरोप में। पंद्रहवीं शताब्दी तक जो है अनेक क्लासिकी जो है ग्रंथों का जो है मुद्रण इटली में हुआ। छपी हुई पुस्तकों के विवरण के कारण ही जो है पंद्रहवीं शताब्दी के अंत तक जो है इटली की मानववादी संस्कृति का जो है अल्पस पर्वत के पार तीव्र गति से जो है प्रसार हुआ। और ये जो मानववाद मानव मानवतावादी जो ये शुरू हुआ था ना, ह्यूमन ह्यूमनिज्म, ये जो आइडियोलॉजी शुरू हुई थी, ये शुरू ही किसकी वजह से हुई है? मुद्रण की वजह से। विश्वविद्यालय में शुरू हुई भाई, है ना। चलिए, लोगों ने अपने विचार जो है लिखकर जो है बताने शुरू किए। मनुष्य की एक नई संकल्पना, ये आखिरी टॉपिक है आज की क्लास का। देखो, मानवतावादी संस्कृति की एक विशेषता यह है कि मानव जीवन पर जो है धर्म का नियंत्रण कमजोर होने लगा था। सबसे बड़ा, सबसे अगर आपको कोई बोले ये मानवतावादी संस्कृति का सबसे बड़ा असर क्या हुआ, इसका मेन उद्देश्य क्या था, तो इसका उद्देश्य तो यही था ना कि धर्म का जो नियंत्रण है, धर्म की जकड़ में जो लोग हैं, जो डरे हुए हैं, उनको जो है इससे बाहर निकालना। और धर्म के अलावा भी बहुत सारी चीजें, विज्ञान, कला, इतिहास, दर्शन, इन सब की जो है ज्ञान देना ही यहां पर मानवतावादी संस्कृति का जो है एक लक्ष्य था। मानवतावाद में जो है अच्छे व्यवहार, विनम्रता से बोलने, पहना, पहनावे और मानसिक दक्षता का पर जो है अधिक बल दिया गया कि मेंटेलिटी चेंज हो, है ना, व्यवहार चेंज हो, विनम्रता। पहले तो भैया कुछ भी तुम बोलो तो तुम्हें लटका दिया जाएगा सूली पे। वेनिस के, वेनिस एक शहर का नाम है भाई, वेनिस के मानवतावादी विचारक फ्रांसिस्को बरबारो ने अपनी एक पुस्तक में जो है संपत्ति प्राप्त करने को जो है एक विशेष गुण बताकर उसका समर्थन किया। संपत्ति की बात कर रहे हैं, है ना। लोरेंजो की बात करें, लोरेंजो वल्ला का विश्वास था कि इतिहास का अध्ययन मनुष्य को पूर्णतः जीवन व्यतीत करने के लिए जो है प्रेरित करता है। इतिहास का अध्ययन करना बहुत जरूरी है भाई, इतिहास से हम अपनी गलतियां सीखते हैं और कुछ अच्छी बात भी सीखते हैं, ठीक है। लोरेंजो की हम बात करें, उन्होंने वल्ला ने अपनी पुस्तक ऑन प्लेजर में जो है भोग विलास पर ईसाई धर्म के द्वारा लगाई गई निषेध निषेधाज्ञा की जो है आलोचना की। भोग विलास की हम बात करें, इसमें जो भी दे रखा था बेसिकली इंसान के बारे में, जो ईसाई धर्म में जो भी बातें बोली गई थी भोग विलास के बारे में, उसकी आलोचना की, उसकी कड़ी आलोचना की, उसका इंटरप्रिटेशन किया। महिलाओं की आकांक्षाएं जो टॉपिक है, इसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो बेसिकली यहां पे हम जानेंगे कि महिलाओं की हालत क्या थी, कहां पर, यूरोप में। महिलाओं के पास कुछ अधिकार थे नहीं थे, महिलाएं पढ़ी लिखी थी या नहीं थी, क्या स्थिति थी महिलाओं की। जैसे हम भारत की महिलाओं की स्थिति के बारे में पढ़ते हैं तो भैया यहाँ पर जो मेल डोमिनेटिंग है ना, मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी थी यहाँ पर, स्त्रियों को पुरुषों के आगे दबके रहना पड़ता था, ठीक है ना। तो इसमें जाने कि यूरोप में महिलाओं की हालत कैसी थी इसके बारे में। तो देखो व्यक्तित्व और नागरिकता के लिए जो है नए विचारों से महिलाएँ, महिलाओं को दूर रखा गया। अच्छा, अब यहाँ पर बेसिकली इसी की बात हो रही है कि जो मानवता का ये जो चल रही थी ना, सारी बातें चल रही थी मानवता के बारे में, है ना, ये मैंने बताया था नागरिकता के बारे में कि जो सेंस ऑफ सिटीजनशिप जो है, पहले क्या था भाई, पहले जो लोग थे वो अपने आप को नागरिक नहीं मानते थे। वो ऐसा था उनका कि अलग अलग राज्य में अलग अलग राजा हैं और हम राजा के ही अंडर में काम करते हैं, तो हम अपने राजा से प्रेम करते हैं, तो वही हमारा, वही हमारा सब कुछ है। ये सिटीजनशिप जो नागरिकता जो होती है, जैसे आज के टाइम पर आप देखते हो ना, आप कहाँ बोलते हो, आप कहाँ के सिटीजन हो, कि हम भारत के सिटीजन हैं, हम भारत देश में रहने वाले नागरिक हैं। आप बोलते हो भाई कि हम भारत देश के हैं, हम भारत देश के नागरिक हैं। तो पहले ऐसी कोई चीज़ नहीं थी, ठीक है ना। अब ये जो है धीरे धीरे डेवलप हुई, कैसे डेवलप हुई, तो इसमें भी मानवतावाद का बहुत बड़ा, बहुत बड़ा हाथ है। लेकिन हम बात करें स्टार्टिंग में जब ये चीज़ें चली थी तो यहाँ पर ना इन विचारों से महिलाओं को जो है क्या रखा गया, दूर रखा गया, ठीक है। मध्ययुगीन यूरोप के सार्वजनिक जीवन में, मध्य मध्ययुगीन यूरोप की बात हो रही है यहाँ पर, मतलब किसकी बात हो रही है, ये सामंतवादी की बात हो रही है। जब यूरोप जो है अंधकार में था उस टाइम पर आप देखोगे बहुत सारी चीजें देखने को मिलती है, बहुत सारी कुरीतियां थी और औरतों को तो स्टार्टिंग से ही परेशान किया गया है। पहले आपने सुना होगा एक बिच हंटिंग, है ना। बिच हंटिंग मतलब कि अगर मान के चलो किसी औरत को तुमने बता दिया चुड़ैल है, ये जादू टोना करवा रही है। अब उस टाइम पे क्या हुआ भाई, किसी इंसान को दुश्मनी निकालनी है तो उसने क्या किया, किसी भी घर में जो औरत है उसको जो है बिच बता दिया कि भाई ये चुड़ैल है, जादू टोना करती है, और उसकी सजा क्या होती थी, मौत होती थी। तो बहुत सारी औरतों को जो यहाँ पर बिच हंटिंग के नाम पर मार दिया जाता था। जैसे मान के चलो कोई औरत बहुत खूबसूरत हुआ करती थी, उनके हस्बैंड नहीं है, घर में अकेली है वो, तो कुछ लोग हैं अपनी दुश्मनी को निकालने के लिए वो कर दिया करते थे बेसिकली, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें हुई। <clears throat> तो देखो यहाँ पर मध्ययुगीन जो है यूरोप के सार्वजनिक जीवन में अभिजात और संपन्न परिवार के पुरुष का जो है प्रभुत्व था और घर परिवार के संबंध में भी निर्णय वही लेते थे। समझ में आ गया। देखो जो हालत भारत में थी, देखो कोई चीज अलग नहीं है, बस लोग बदल जाते हैं, समय बदल जाता है, कैरेक्टर्स वही, कैरेक्टर्स बदल जाते हैं, समय चीजें वही रहती हैं, बेस वही रहता है। तो यहां पर हम बात करें जो सार्वजनिक जीवन जो था, किसकी बात हो रही है, अभिजात वर्ग की बात हो रही है, जो कुलीन वर्ग के थे, अभिजात ऊंचे ऊंचे अमीर लोगों की बात हो रही है ये। और जो संपन्न परिवार थे, यहाँ पर क्या होता था, यहाँ पर पुरुषों का ही जो है प्रभुत्व था, मतलब पुरुषों की ही चला करती थी और घर परिवार के संबंध में जो है वही निर्णय लिया करते थे। अगर कोई भी निर्णय लिए जाने हैं तो आज भी तो ये होता है बहुत सारे परिवारों में कि मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है भाई। आज तो फिर भी बहुत कम हो गया है, गाँव में, छोटे शहरों में अभी भी होता है, वहां पर भी यही होता है कि जो मुख्य जो निर्णय है वो लिए कौन कौन किसके द्वारा लिया जाता है, पुरुषों के द्वारा लिया जाता है। और तर्क क्या दिया जाता है कि पुरुष कमाते हैं। अब ये पुरुष कमाते हैं तो औरतें महिलाएं भी तो घर का काम करती हैं, और दोनों जो है बराबर है, कोई कम ज्यादा नहीं है। घर का काम एक दिन संभाल के देखो तुम, समझ में आ गया। तो ये सारी चीजें हैं। उस समय जो है लड़कों को जो है शिक्षा दी जाती थी और कभी-कभी छोटे लड़कों को धार्मिक कार्य में ये जो चर्च सौंप दिए जाते थे। लड़कों को शिक्षा दी जा रही है उस टाइम पर, अच्छी शिक्षा दी जा रही है। आज भी तो हमारे यहाँ पे ये होता है समाज में, लड़कियों को शिक्षा का महत्व नहीं दिया जाता उतना कि लड़की पराया धन है, शादी शादी हो जाएगी, इसकी शादी में खर्चा होगा पंद्रह बीस लाख का, तो लड़कों को पढ़ाया जाता है, है ना। तो देखो यहाँ पर कभी कभी जो है छोटे लड़कों को जो है धार्मिक कार्य है जो है चर्च को सौंप सौंप दिया जाता था। महिलाओं को जो है अपने पति का कारोबार चलाने के संबंध में राय देने का जो है अधिकार नहीं था। समझ में आ गया? यहाँ पे जो महिलाएं थी वो अपने पति को कोई सलाह नहीं दे सकती थी, क्योंकि यहाँ पर मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी थी, पुरुषों की ही सुनी जाती थी। अब मध्ययुगीन जो है यूरोप जो है समाज में महिलाओं की भागीदारी बहुत सीमित थी, नहीं मिलेगी कोई सीमित। जैसा आप देखोगे मध्ययुगीन में, मध्ययुगीन में बात करें तो दार्शनिक की हम बात कर लें तो आपने बहुत सारे दार्शनिकों का नाम सुना होगा, है ना। आ, आ, इनका ये सॉकेट का नाम सुन लिया होगा, रेक्टोसस का नाम सुन लिया, सुन लिया होगा आपने, बहुत सारे आपने आ, आ, जैसे हम बात करें मध्यकालीन के आगे भी हम बात करें तो उस टाइम पर आपने उसको जैसे विलियम शेक्सपियर का नाम सुना आपने, लेकिन किसी भी महिला दार्शनिक का नाम नहीं सुना होगा। बहुत, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि है नहीं, बहुत कम महिला दार्शनिक आपको मिलेंगे, ठीक है ना। चलिए, उन्हें जो है घर परिवार की जो है देखभाल करने वाले वाले के रूप में जो है देखा जाता था, परंतु जो है व्यापारी परिवारों में स्थिति बहुत भिन्न थी। इनमें जो है स्त्रियां व्यापार को पति की अनुपस्थिति में जो है संभालती थी। अब देखो यहाँ पर जो सामान्यतः जो परिवार हुआ करते थे इनमें यही स्थिति थी, ठीक है ना। लेकिन अगर हम बात करें व्यापारी परिवारों की, व्यापारी परिवार मतलब जिनके व्यापार चल रहे हैं बड़े बड़े, इनमें थोड़ी सिचुएशन डिफरेंट थी कि जब इनके पति नहीं हुआ करते थे, इनकी अनुपस्थिति में जो है यहाँ पर महिलाएं ही कारोबार संभाला करती थी, महिलाएं कारोबार देखती थी कि भैया उनके हस्बैंड नहीं है। आज भी तो होता है कि आपके अगर पिताजी, अगर आप छोटे हो अभी, है ना, आपकी मम्मी को पिताजी का काम आता है, जैसे होता है कि डेयरी होती है, डेयरी वगैरह बहुत सारे गाँव में होता है, डेयरी होती है, दूध दिया जाता है, तो कहीं आपके पिताजी वगैरह जो है कहीं बाहर चले जाते हैं तो मम्मी डेयरी संभालती हैं, ठीक है ना। तो व्यापारी परिवारों में जो है अलग था, लेकिन उस काल की जो है कुछ महिलाएं बौद्धिक रूप से जो है बहुत रचनात्मक और मानव मानवतावादी शिक्षा के बारे में जो संवेदनशील थी, है ना। वेनिस निवासी एक महिला विद्वान जो है कसांद्रा फेदल ने जो है लिखा है कि प्रत्येक महिला को जो है समस्त प्रकार की शिक्षा को प्राप्त करने की इच्छा रखनी चाहिए। और यहाँ पे ये जो बेसिकली महिलाएं थी ये पढ़ा करती थी, मतलब ऐसे नहीं था कि बिल्कुल शिक्षा ने अलाउड नहीं थी, ये पढ़ती थी, थॉट्स आते थे इनको भी, ऐसा नहीं था इन्हें पढ़ने का अधिकार नहीं था, पढ़ा करती थी। बड़े बड़े जो देखो जो इसमें भी सिचुएशन थी, जो छोटे छोटे लोग हैं, गरीब किसानों की महिलाएं हैं, ये नहीं पढ़ती थी, है ना। ये अपने किसान अपने फैमिली के साथ काम में हाथ बताया बटाया करती थी और इन्हें जो छोटे मोटे काम है वो दिए दे दिए जाते थे। लेकिन जो कुलीन वर्ग की महिलाएं हैं इनके पास कुछ काम नहीं होता था भाई, नौकर चाकर है, कुछ काम नहीं है, तो ये पढ़ा करती थी। तो कुलीन वर्ग की जो महिलाएं थी ये काफी जो है अच्छी खासी पढ़ी लिखी हुआ करती थी। समझ में आ गया? <clears throat> ठीक है ना। तो कुछ महिलाएं जैसे यहाँ पर बात हो रही है बौद्धिक रूप से जो है काफी रचनात्मक थी और मानवतावादी शिक्षा के बारे में जो है संवेदनशील थी। मैंने बोला ना कुछ महिलाएं थी, जैसे एक महिला की बात हो रही है कसांद्रा फेदेल, इन्होंने लिखा है कि भैया देखो जितनी प्रत्येक महिला प्रत्येक महिला को जो है समस्त प्रकार की शिक्षा प्राप्त करने की इच्छा रखनी चाहिए तथा उसे जो है ग्रहण करना भी चाहिए। मतलब शिक्षा बहुत जरूरी बताया उन्होंने महिलाओं के लिए। एक अन्य तत्कालीन जो है प्रतिभाशाली महिला मटुआ राज की जो है मार्चिसा इसाबेल की दी स्थिति थी, जिसने जो है अपने पति की अनुपस्थिति में जो है अपने राज पर जो है शासन किया। तो यहाँ पर बीच बीच में आपको यहाँ पर भी बहुत सारे एग्जाम्पल देखने को मिल जाएंगे। कई सारी महिलाएं थी जिन्होंने अपनी पति के अनुपस्थिति में या फिर पति के मरने के बाद जो है काफी अच्छा खासा शासन संभाला वहां पर, है ना। तो यहाँ पर यह भी था कि अगर पति मर जाया करता था तो उसके बाद उसकी जो विडो है, उसकी जो विधवा है, वही सब कुछ जो है संभाला करती थी। क्लियर हुआ? अब बात कर लेते हैं अगले टॉपिक के बारे में। क्या है अगला टॉपिक? ईसाई धर्म के अंतर्गत वाद विवाद। अब यहाँ पर जो ईसाई, देखो हम अगर यूरोप की बात करें तो यूरोप में क्या फला फूला, यूरोप में जो है सबसे ज्यादा अभी भी हम बात करें तो ईसाई धर्म है, है ना। ईसाई धर्म के 80 से 90% जो लोग हैं अभी भी वहां पर ईसाई धर्म के लोग हैं, क्रिश्चियन हैं वहां पर। इनकी हम बात कर लेते हैं तो देखो 15वीं और 16वीं शताब्दी में जो है उत्तरी यूरोप के विश्वविद्यालय के अनेक विद्वान जो है मानवतावादी विचारों की ओर आकर्षित हुए, जिनमें जो है ईसाई चर्च के अनेक जो है सदस्य शामिल थे। तो मैंने बात की देखो 17वां, 15वीं और 16वीं सदी, यहां से क्या शुरू होता है, यूरोप का स्वर्णयुग शुरू होता है। और यहां से आप देखोगे तो उत्तरी यूरोप की बात हो रही है, उत्तरी यूरोप का जो उत्तरी भाग था, यहाँ के जो विश्वविद्यालय थे, यहाँ पे जो अलग जो अलग जो है ना विद्वान थे, ये मानवतावादी विचारों की ओर जो है आकर्षित हुए। क्यों आकर्षित हुए? देखो हर चीज का ना आकर्षित, आप किसी भी चीज की तरफ आकर्षित होते हो उसका कुछ ना कुछ कारण होता है भाई। आकर्षित क्यों हो रहे हो किसी भी चीज के पीछे, तो उसका कुछ ना कुछ कारण है, कुछ ना कुछ अलग है उसमें। अब तक क्या था, पुरानी चीजें चली आ रही है भाई, जो बोल दिया भाई पादरी ने मान लिया तुमने, भगवान से डरो, बिना फालतू में डरो, कुछ ना किया हो तुम डरो, तुम क्या हो भाई, तुमने, तुम गुनहगार हो तो माफी मांगो। तो ये सारी जो चीजें चल रही थी बेसिकली, है ना। अब यहाँ पर जो विचार आए उनकी तरफ जो है कई सारे जो ईसाई धर्म के जो लोग थे, विद्वान जो थे, वो भी यहाँ पर आकर्षित हुए, है ना, और कई सारे इसमें शामिल भी हुए। मानवतावादी मानते थे कि मनुष्य को जो है ईश्वर ने निर्मित किया है, किंतु उसे जो अपना जीवन जो है मुक्त रूप से चलाने की पूर्ण स्वतंत्रता है। लेकिन पहले ऐसा नहीं था ना, पहले वो क्या कहते थे कि भाई तुम जो हो राजा के अंडर में हो और राजा की बात माननी पड़ेगी, क्योंकि राजा जो है ईश्वर की देन है, ईश्वर ने भेजा है उसे। इन्होंने बोला, इन्होंने माना कि ठीक है हम सबको जो ईश्वर ने ही बनाया है, लेकिन ईश्वर को जिन जिन भी लोगों ने बनाया, जितने भी जीवन दिया है, तो उसमें जो है वो स्वतंत्र रूप से जो है घूम सकता है। ठीक है, मनुष्य को जो है अपनी खुशी इस विश्व में वर्तमान में ही ढूंढनी चाहिए। क्लियर हुआ ना? आप पास्ट की बातें करो ना आप फ्यूचर की बातें करो, आप जो है अभी खुशी ढूंढो अपनी। ईसाई मानवतावादी जैसे जो है इंग्लैंड के थॉमस मोर जैसे अलग अलग दार्शनिक हुए जैसे, है ना, जैसे जो मानवतावादी थे, है ना, थॉमस की बात करें, थॉमस मोर की बात करें, हॉलैंड की बात करें, है ना, हॉलैंड के एरेम्बस का जो है मत था कि चर्च एक लालची और लूट खसोट करने वाले जो संस्था बन गई है। बिल्कुल ऐसा ही होता था। अरे भैया ये सारी जो चीजें बनाई गई गरीब लोगों को परेशान करने के लिए क्यों बनाई गई? मैंने बताया था ना, सामंतवादी जब था सिस्टम, तो ये अपनी चीजों को मजबूत करने, अपना फायदे के लिए जो है ये नए नए सिस्टम बनाए गए।
ये जो <clears throat> पुरोहित थे जितने भी चर्च के, ये अपने भलाई के लिए सारे एक जैसे नहीं थे, बट ज्यादातर जो है करप्ट थे, भ्रष्ट थे। तो इन्होंने बोला कि भाई ये जो चर्च है ये लूटने और ठगने वाली जो है संस्था बन गई है। सबने विद्रोह किया। जब चीजें समझ में आई भाई, लोगों ने पढ़ना शुरू किया, मानवतावादी जब शुरू हुई, ये जो मानव मानवतावाद जो था ये जब शुरू हुआ तो लोगों के विचार बदलना शुरू हुए। तो लोगों ने चर्च को भी क्रिटिसाइज करना जो है शुरू कर दिया। ईसाइयों के जो बाइबल के स्थानीय भाषाओं में छपे अनुवाद से यह ज्ञात होता है कि उनका जो है धर्म इस प्रकार की प्रथाओं के प्रचलन की आज्ञा नहीं देता। सही बात है। अरे सुनो भाई, बहुत अच्छी बात बोली है कि यहाँ पर जो ये पूरी जो ये पुरोहित थे, इन्होंने जो बोला था ना कि जैसे किसी किसी भी नाम पे जो है कुछ भी बोल देते हैं, किसके नाम पे बोलेंगे, किसी एक चीज का सहारा ले लेंगे, बाइबल में ये लिखा हुआ है, बाइबल में ये फलाना चीज लिखी हुई है, बाइबल में ये चीज लिखी हुई है कि ऐसा करोगे तो ऐसा होगा। तो लोग डरते थे भाई, भाई बाइबल में लिखी है फिर तो बात ही खत्म। लेकिन जब लोगों ने बाइबल को ठीक से पढ़ना शुरू किया है ना, उसका अनुवाद करना शुरू किया, तो यहाँ पे ऐसी चीज लिखी, बहुत सारी चीजें ऐसी सामने आई जो जिनकी बाइबल जो है सख्त से सख्त, बहुत सारी ऐसी प्रथाएं थी जिनको बाइबल जो है सख्त से सख्त मना करता था। ठीक है, यूरोप के जो है प्रत्येक भाग में कृषकों ने चर्च द्वारा लगाए इस प्रकार के अनेक करों का जो है विद्रोह किया। जैसे बाइबल के नाम पे, धर्म के नाम पे जो टैक्स लेते थे, है ना, एक दसवां पार्ट, है ना, एक दसवां हिस्सा जो है चर्च को जाएगा, चर्च को एक दसवां भाग। अलग अलग तरह के टैक्स ले रहे हैं कि ये जो चीज है वो फलाना चीज, मतलब धर्म, धर्म के नाम पर जो है बहुत ठगाई चल रही थी। 1517 ईस्वी में जो है एक जर्मन भिक्षु मार्टिन लूथर, हाँ देखो आ गए, ये कौन थे? जर्मन सुधारक थे, एक धर्म सुधारक मार्टिन लूथर। इन्होंने एक किताब लिखी थी 95 थीसिस नाम से। इन्होंने बहुत ज्यादा जो है यहाँ पर चर्च की आलोचना की, है ना। मार्टिन लूथर ने कैथोलिक चर्च के विरुद्ध जो अभियान चलाया, उनका जो है तर्क था कि मनुष्य को जो है ईश्वर से संपर्क स्थापित करने के लिए पादरी की आवश्यकता नहीं है। पहले क्या माना जाता था कि भैया तुम्हें अगर तुम्हें अगर ईश्वर से जोड़ना है तो पादरी को बीच में लाना पड़ेगा, और पादरी ने खूब ठगता था। और ये बात किसने बोली थी? पादरी ने खुद ही बोली थी। तो इन्होंने क्या बोला, ये गलत है। ये जो कैथोलिक कैथोलिक चर्च मतलब क्या है कि अलग अलग सेक्ट्स होते हैं, कैथोलिक नाम के क्रिश्चियंस अलग होते हैं, प्रोटेस्टेंट नाम के क्रिश्चियंस अलग होते हैं। तो जो कैथोलिक चर्च जो थे बेसिकली, इनके खिलाफ इन्होंने एक मोर्चा खोला और बोला कि ये सब क्या कर रहे हैं, ये सब लूट खसोट मचा रहे हैं, ये सब चर्च के लोग जो हैं ये सब लूट रहे हैं तुम्हें धर्म के नाम पर। अगर आपको ईश्वर से जुड़ना है तो आपको किसी भी पादरी की जरूरत नहीं है। इसी आंदोलन को जो है प्रोटेस्टेंट सुधारवाद का नाम दिया गया है ना। फिर इसके बाद क्या होता है, आप देखोगे कि जो क्रिश्चियनिटी होती है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, एक तो कैथोलिक और दूसरा प्रोटेस्टेंट्स। प्रोटेस्टेंट्स कौन थे? जो सपोर्ट करते थे किसको? मार्टिन लूथर के विचारों को, कि हमें जो है किसी पादरी वादरी की जरूरत नहीं है, वो चर्च वर्च को नहीं मानते किसी भी, ठीक है। इसके कारण जो है जर्मनी और स्विट्जरलैंड के चर्च ने जो है पोप तथा कैथोलिक चर्च से अपने संबंध समाप्त कर दिए, है ना। तो देखो जब इन्होंने तर्क दिए, अच्छे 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 तर्क दिए, बहुत मतलब बहुत ही ये टैलेंटेड थे। अगर बात करें मार्टिन लूथर की, इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे तर्क दिए और इनसे क्या हुआ, ऐसा हुआ ये जो पोप था, मतलब जो सबसे बड़ा धर्मगुरु माना जाता था पोप था, और जो कैथोलिक चर्च ने जो है उसने सारे जो पोप जो थे, मतलब स्विट्जरलैंड के चर्च ने पोप तथा स्विट्जरलैंड के जो चर्च थे, है ना, स्विट्जरलैंड के जो चर्च थे, इन्होंने पोप और कैथोलिक चर्च, जो कैथोलिक चर्च थे उनसे अपने संबंध बिल्कुल समाप्त कर दिए। लूथर ने आमूल परिवर्तनवाद का जो है विरोध करते हुए आन किया कि जर्मन शासक जो है समकालीन किसान विद्रोह का जो है दमन करे। ठीक है, तो ये सारी जो चीजें हो रही थी, क्लियर हुआ या नहीं हुआ? तो ये सारी चीजें चल, चल रही थी, मतलब ये जो किसानों का विद्रोह वगैरह चला इसका भी दमन किया गया। ठीक है, इंग्लैंड के जो है शासकों ने पोप से संबंध जो है समाप्त कर दिए। तत्पश्चात इंग्लैंड ने राजा अथवा रानी चर्च के प्रमुख बन गए। स्पेन और इटली के पादरियों ने सादा जीवन और निर्धनों की सेवा पर बल दिया। किसकी बात हो रही है यहाँ पर? तो देखो अलग अलग यहाँ पर सुधार भी देखने को मिल रहा है। जैसे स्पेन की हम बात करें, इटली की हम बात करें, यहाँ पर जो पादरी हैं इन्होंने सादा जीवन और निर्धनों की जो है सेवा पर बल दिया। स्पेन की हम बात करें तो स्पेन में जो है 1540 ईस्वी में <clears throat> इग्नेशियन लोयाला ने जो है सोसाइटी ऑफ जीसस नामक एक संस्था बनाई तथा उनके अनुयायी कौन जेसुइट कहलाए। तो अलग अलग जो है यहाँ पर सुधार देखने को जो है मिल रहे थे, है ना। जैसे इनकी हम बात कर लें कि जैसे इनका नाम है पंद्रह, ये जो आप बोल सकते हो एक ये पादरी थे इग्नेशियस लोयोला ने जो क्या बनाया ना सोसाइटी ऑफ जीसस, है ना। और ये क्या करती थी भाई, ये संस्था जो थी ये समाज कल्याण ही करती थी भाई। अब बात कर लेते हैं किसके बारे में, अब बात कर लेते हैं कोपरनिकसी क्रांति के बारे में, है ना। इनके बारे में जो हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं थोड़ा सा। चलिए, कोपरनिकसी क्रांति। तो देखो ईसाइयों की यह धारणा थी कि मनुष्य पापी है, इस धारणा पर जो है वैज्ञानिकों ने पूर्णतः जो है अलग दृष्टिकोण से जो है आपत्ति की। मैंने आपको बताया था बहुत, मैंने दूसरी या तीसरी क्लास में आपको बताया था कि जो ईसाई के जो आप बोल सकते हो जो बहुत बड़े-बड़े जो ज्ञानी थे ईसाई धर्म के, जब ज्ञानी क्या मतलब जो, जो ईसाई धर्म के बहुत बड़े-बड़े पादरी थे जो अपने फायदे के लिए अपने खुद के ही नियम कानून बनाते रहते थे, तो उनकी धारणा ये थी कि जो हर, हर मनुष्य क्या है, पापी है, सिन है, है ना। हर मनुष्य क्या है, पापी है और उसको जो है भगवान के आगे जो है झुक के ही चलना पड़ेगा। अब उसने पाप किया हो चाहे ना किया हो, इनकी नज़र में ये कि भाई एक मनुष्य जो है पापी है और तुमने क्या किया, तुमने अपना जीवन जो है वो उधार ले रखा है बेसिकली भगवान से, और तुम उसके ऋणी हो और पापी भी हो। ठीक है, इस धारणा पर जो है यहाँ पर वैज्ञानिकों ने पूर्णतः अलग दृष्टिकोण दिया। अब यहाँ पर जैसे ही आप देखोगे, जैसे ये मानवतावाद का जैसे ये जो काल जो है शुरू होता है, है ना, ये जो स्वर्ण युग शुरू होता है, तो यहाँ पर जो है जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण जो था वो थोड़ा सा अलग था। ईसाइयों पर यह विश्वास था कि पृथ्वी पापों से भरी हुई है और पापों की अधिकता, अधिकता के कारण जो है वह स्थिर है। उनका मानना था कि पृथ्वी जो है ब्रह्मांड के बीच में, बीच में स्थिर है। अब सुनो यहाँ पर, अब यहाँ पर थोड़ा सा बहुत सारी बातें गलत गलत बोली गई। जैसे इन्होंने क्या बोला, इन्होंने ईसाई धर्म में ऐसा माना जाता था, मतलब ऐसा ईसाई धर्म के जो लोग हैं वो मानते थे, बीच में बड़े बड़े पादरी वगैरह आए, है ना, उनका ऐसा मानना था कि जो पृथ्वी है ना, पृथ्वी पापों से, पृथ्वी का वजन इतना ज्यादा हो गया है कि पृथ्वी क्या है, पृथ्वी स्थिर है, पृथ्वी मतलब चक्कर लगाती नहीं, पृथ्वी स्थिर है। भाई पृथ्वी तो रोटेशन भी करती है, रिवोल्यूशन भी करती है, चक्कर भी लगाती है और सूरज के चक्कर भी काटती है और खुद की एक्सिस पे भी घूमती रहती है।
लेकिन इनका कहना क्या था? इनका कहना यह था कि ईसाई, ईसाइयों का यह विश्वास था कि पृथ्वी पापों से भरी हुई है और पापों की अधिकता के कारण पाप इतने ज्यादा हो गए हैं कि वह स्थिर है, मूव ही नहीं कर रही। यह ऐसा मानना था ईसाई धर्म का कि पृथ्वी जो है वो मूव ही नहीं करती है, पृथ्वी पापों से इतनी भर चुकी है कि पृथ्वी घूम ही नहीं पा रही है, है ना। उनका यह भी मानना था कि पृथ्वी जो है ब्रह्मांड के बीच में स्थिर। अरे भैया ब्रह्मांड के बीच में स्थिर है, ऐसा गलत है। ब्रह्मांड तो बहुत बड़ा है और हमारा जो सोलर सिस्टम है उसका सेंटर किसे माना जाता है? सूरज को माना जाता है, ठीक है। पृथ्वी केंद्र कैसे हो सकती है? तो ये सारी जो है गलत गलत धारणाएं थी। तो उनका मानना था कि पृथ्वी ब्रह्मांड के बीच में स्थित है जिसके चारों ओर जो है खगोलीय ग्रह घूमते हैं। मतलब यहाँ पे ऐसा बोला गया था पृथ्वी बीच में है और पृथ्वी के चक्कर जो है सारे ग्रह काटते हैं। बहुत गलत बात थी, ठीक है। और पहले ऐसा ही बोला जाता था सूरज जो है वो वो भी पृथ्वी के चक्कर काटता है। तो ये गलत गलत धारणाएं ईसाई धर्म में थी, है ना। मार्टिन लूथर के समकालीन कॉपरनिकस ने खोज करके बताया। अच्छा हाँ, इसका थोड़ा बता देते हैं कॉपरनिकसी क्रांति क्या है। तो क्रांति क्या होता है? क्रांति का जो मतलब होता है ना बेसिकली वो किसी बदलाव से होता है। जब कोई बदलाव आता है, एक ऐसा रिवोल्यूशन आता है जो सब कुछ बदल के रख देता है। जैसे हम पढ़ते हैं ना फ्रांसीसी क्रांति, है ना, तो ये जो क्रांति हुई अमेरिका में क्रांति हम पढ़ते हैं, तो ये जो क्रांति हुई है किसने भाई, किस क्रांति की बात हो रही है? तो यहाँ पर जो कॉपर कॉपरनिकस जो थे इन्होंने बताया, है ना, इन्होंने क्या बताया, इन्होंने सारी चीजें बताना शुरू, शुरू की। उस टाइम लोग बहुत जल्दी ऑफेंड भी हो जाते थे कि भाई ये गलत बता दिया, ये देखो हमारे धर्म के खिलाफ जा रहा है, है ना। पहले तो लोगों को बहाना चाहिए था, आप कुछ भी धर्म के खिलाफ बोलो आपको मार दिया जाएगा या फिर जेल में डाल दिया जाएगा। तो देखो मार्टिन लूथर के सम, समकालीन कोपरनिकस, मतलब इसी काल में मार्टिन लूथर का जब जन्म हुआ इसी काल में जो है कोपरनिकस ने जो है खोज करके बताया कि पृथ्वी जो है सहित समस्त, समस्त ग्रह जो है सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। तो वो तभी इनकी क्रांति के बारे में बोला गया ना, कोपरनिकस क्रांति। अब तक क्या था, अब तक लोग गलत धारणा में जी रहे थे कि भैया जो पृथ्वी है वो बिल्कुल सेंटर है हमारे ब्रह्मांड का और सारे ग्रह उसके चक्कर काट रहे हैं और पृथ्वी स्थिर है। तो भैया कॉपरनिकस आए, इन्होंने बोला गलत है भैया, ये क्या पढ़ रहे हो तुम तब से, कि भाई पृथ्वी जो है, पृथ्वी सहित दूसरे जो आठ ग्रह हैं, मतलब पहले तो वो प्लूटो भी था ना, वो जो है सूरज के चक्कर काट रहे हैं। तो पृथ्वी सहित समस्त ग्रह जो है चारों ओर सूरज के परिक्रमा लगाते हैं, है ना। खगोल शास्त्री जोहानेस केपलर ने क्या बोला, केपलर ने क्या बोला भाई, है जो खगोल शास्त्री जो थे बहुत बड़े, है ना, खगोल शास्त्री जो थे इन्होंने बोला, और, अच्छा हम बात करें जोहानेस की बात करें, है ना, जोहानेस केपलर की हम बात करें, गैलीलियो की बात करें, इन्होंने अपने लेखों पर द्वारा जो है स्वर्ग और पृथ्वी के अंतर को जो है समाप्त कर दिया। पहले बोलते थे स्वर्ग ऊपर है, है ना, पहले ऐसा बोला जाता था स्वर्ग जो है ऊपर है भाई, और तो इन्होंने ये सब बताया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। केपलर ने जो है कोपरनिकस के सूर्य केंद्रित सिद्धांत को जो है लोकप्रिय बनाया। उन्होंने यह सिद्ध किया कि समस्त ग्रह जो है सूर्य के चारों ओर परिक्रमा लगाते हैं और पृथ्वी घूमती है, और यह भी प्रूफ किया कि पृथ्वी जो है अपने एक्सिस पर घूमती रहती है और सूरज की परिक्रमा लगाती है और सारे ग्रह भी सूरज की परिक्रमा लगाते हैं। तो ये सारे जो है बड़े बड़े जो बदलाव जो आने हैं वो शुरू हुए, है ना। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ब्रह्मांड का अध्ययन शुरू होता है। अब यहाँ पे आप देखोगे अलग अलग प्रकार की खोजें आएंगी और ये सारी जो खोजें आएंगी किधर से आएंगी, यूरोप से ही आएंगी सारी खोजें। यूरोप के वासी जो हैं अलग अलग खोज करके बताएंगे। आप देखोगे इसी में ग्रेविटी की खोज हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, एटम, ये सब की जो है खोज हो जाएगी। गैलीलियो जो है, गैलीलियो गैलीली तथा अन्य विद्वानों ने बताया कि ज्ञान विश्वास से हटकर जो है अवलोकन एवं प्रयोगों पर आधारित होता है। जैसे जैसे विधि वैज्ञानिकों ने ज्ञान की खोज के रास्ते का निर्माण किया, वैसे वैसे भौतिकी, रसायन शास्त्र एवं जीव विज्ञान के क्षेत्र में जो है अनेक प्रयोग व खोज कार्य तीव्र गति से होने लगे। चौदहवीं शताब्दी में यूरोप में जो है पुनर्जागरण हुआ। समझ में आ गया? हाँ, तो यहाँ पे बोला जा रहा है चौदहवीं शताब्दी में क्या यूरोप में पुनर्जागरण हुआ? बिल्कुल हुआ भाई। क्यों हुआ? उसमें जो है विज्ञान का बहुत बड़ा रोल माना जाता है। इन्होंने बोला कि देखो जो ज्ञान जो होता है, विज्ञान जो होती है ना, ये किस पर आधारित होता है? ये जो है प्रैक्टिकल चीजों पर आधारित। तो तुम चीजों को खुद देखते हो, जांचते हो, परखते हो, चीजों को इंप्लीमेंट करते हो। तो आप देखोगे यहाँ पे इसी समय में जो है, चाहे आप केमिस्ट्री की बात कर लो, फिजिक्स की बात कर लो, है ना, तो यहाँ पे वही तो बात हो रही है। रसायन शास्त्र की आप बात कर लो, केमिस्ट्री की बात की जा रही है यहाँ पर, है ना, भौतिकी शास्त्र की, फिजिक्स की बात की जा रही है यहाँ पर, यहाँ पर जीव विज्ञान की बात की जा रही है, यहाँ पर अलग अलग चीजें आएंगी, है ना। चार्ल्स डार्विन आ जाएंगे, वो किस पर थ्योरी देंगे भाई? इवोल्यूशन पे। तो अलग अलग यहाँ पे खोजें आप, जो आप न्यूटन आ जाएंगे भाई, वो ग्रेविटी ग्रेविटी पे अपनी पूरी पूरी थ्योरी देंगे। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो इस टाइम पे आने लगती हैं। और यही जो समय होता है बेसिकली बोला जाता है कि यहाँ पर यूरोप जो होता है वो उसकी जो तकदीर जो होती है वो बदलने लगती है। अब यहाँ पे बोला जा रहा है, यहाँ पे एक सवाल पूछा गया है कि चौदहवीं शताब्दी में क्या यूरोप में पुनर्जागरण हुआ था। अब देखो इसके बारे में पढ़ लेते हैं। देखो पुनर्जागरण शब्द में यह यह अंतर्निहित है कि यूनानी व रोमन सभ्यताओं का जो है चौदहवीं शताब्दी में पुनर्जन्म हुआ। अच्छा, यहाँ पर पुनर्जन्म का बात मतलब ये नहीं है कि मर गए और दोबारा से जन्म हुआ। पुनर्जन्म का मतलब यह है कि अब तक जो चीज़ें चल रही थी उन्हें थोड़ा सा साइड में रख के नई नई चीज़ें जो है आ रही थी। आजकल बहुत चल रहा है नए नए लोगों में कि I just want new version of myself, है ना, मैं पहले जैसे नहीं रहा, मैं पहले जैसा अब नहीं रहा, मैं बदल गया हूँ। देखा होगा तुमने बहुत सारे लोगों को, जैसे लोगों से आप मिलते होगे, आज से दो से तीन साल बाद, चार साल बाद मिलोगे तो उनकी जो पर्सनैलिटी तीन साल पहले थी वो वैसी पर्सनैलिटी नहीं दिखेगी तुम्हें। तो तुम क्या कहते हो यार, तुम तो बिल्कुल बदल गए हो, है ना। तो यहाँ पे यूरोप की बात हो रही है, तो पुनर्जन्म का मतलब ये नहीं है कि सारे मर गए नए आ गए लोग। भाई जो चीज़ें चली आ रही हैं, जो प्रथाएं चली आ रही हैं समाज में, वो जो है चीज़ें बदल रही थी। लोग जो है तर्क पर जा रहे थे, इतिहास की जो है व्याख्या की जा रही थी, लोग जो है विज्ञान पर जा रहे थे, लोग जो है ये जो आर्ट है, कला है, इस पर ज़्यादा जा रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे वही बात हो रही है, है ना। तथा समकालीन जो है विद्वानों ने ईसाई विश्व दृष्टि के स्थान पर जो है पूर्व ईसाई विश्व विश्व दृष्टि का प्रचार प्रचार किया। मतलब जब जो ईसाई धर्म किस टाइम पर था, रोमन रोमन साम्राज्य के टाइम पर था, उस टाइम का जो है ज़्यादा उन्होंने प्रचार किया। चौदहवीं शताब्दी में जो है दो महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए, उनमें से उनमें धीरे धीरे जो है निजी और सार्वजनिक दो अलग अलग क्षेत्र बन गए। इस काल की जो है एक महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि भाषा के आधार पर यूरोप में विभिन्न क्षेत्रों ने अपनी पहचान का निर्माण कर करना प्रारंभ कर दिया था, ठीक है। और यहाँ पे क्या हुआ बेसिकली, यहाँ पर आप देखोगे धीरे धीरे कि यहाँ पर अलग अलग भाषाएं भी जो है उपजने लगेंगी।
बेसिकली। तो यहाँ पर हम बात करें अगर पुनर्जागरण की, तो यहाँ पर यूरोप जो होता है पूरी तरह से बदल देता है। और आज का जो यूरोप आप देखते हो ये किसका नतीजा है बेसिकली, है ना। यूरोप जो है पूरी दुनिया में अपना कब्जा करने में सक्षम रहा। जैसे यूरोप के हम कुछ देशों की बात करें, जैसे फ्रांस हो गया, ब्रिटेन हो गया, है ना, नीदरलैंड हो गया, ये सब, पुर्तगाल हो गया, इन सबने दुनिया भर पर रूल किया है भाई। पूरे यूरोप ने पूरे दुनिया पर रूल किया है, दुनिया के कोने कोने में गए हैं लोग। तो आप देखोगे कि कब से शुरू होना, आप जैसे हिस्ट्री उठा के देखोगे तो चौदहवीं शताब्दी के बाद ही ये सारी जो चीज़ें शुरू हुई हैं, उससे पहले तो ये बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए थे, ठीक है ना। तो ये सारी जो चीज़ें आई होप आपको जो है बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी। और इसी के साथ जो हमारा चैप्टर था वो भी कंप्लीट हो गया। चैप्टर जो है हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है और आई होप आपको ये जो चैप्टर है ये भी बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गया होगा। जल्दी से बताओ होगा या नहीं हुआ। अब एक काम करेंगे, इसको ना मर्ज करके, इसको मर्ज कर देंगे, मतलब जोड़ के इन सारे लेक्चर्स को जोड़ के एक One Shot बना दूंगा मैं आपको, है आपके लिए, है ना। तो वो ये पाँच लेक्चर में है तो <clears throat> एक डेढ़ घंटे का, एक घंटे का होगा One Shot है। कितने घंटे का? एक घंटे का होगा। एक घंटे में मैंने आपको सारी जो चीज़ें हैं वो इस चैप्टर से रिलेटेड पूरी चीज़ें जो है बता दी हैं। क्लियर हुई चीज़ें? फटाफट से बताओ हाँ या ना, जल्दी से जल्दी से बोलो, क्लियर हो गई है, है ना। तो भाई एक काम करते हैं अब, हाँ तो अगली क्लास में हम क्या करेंगे, अगली क्लास में हम कुछ और ले आते हैं बेसिकली, कुछ और हम चीज़ पढ़ लेते हैं। अगली क्लास में अपन क्या करते हैं, हम सोशियोलॉजी पढ़ लेंगे, सोशियोलॉजी पढ़ लेंगे, ठीक है, अगली क्लास में, या फिर कुछ और पढ़ लेंगे, इको पढ़ लेंगे, इको, हाँ इकोनॉमिक्स की बहुत डिमांड आ रही है, इकोनॉमिक्स पढ़ लेंगे, ठीक है ना। चले तो भाई एंड करते हैं सेशन को, और आई होप आपको सारी जो चीज़ें सेशन से रिलेटेड बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी। तो अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।